Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं अभिषेक कुमार। Magnet Brains अकेला एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो आपको दे रहा है कंप्लीट NCERT, NCERT Exemplar और बेस्ट पब्लिशर्स की बुक, कंप्लीट थ्योरी और कंप्लीट सॉल्यूशंस के साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस Video को। इस Video में हम लोग क्या कवर कर रहे हैं, तो इस Video में हम एक नया टॉपिक NCERT Exemplar से कवर कर रहे हैं। तो class 6 स्टूडेंट्स, ये Video आपके काम की है। जो टॉपिक आप लोग मेरे पीछे देख रहे हैं वो है ratio and proportion. तो एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक 6 क्लासेस का बेसिक स्टार्ट हो रहा है। तो 6, 7, 8, 9, 10, मैं कहूँगा टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ तक और आपके फ्यूचर तक ये टॉपिक आपके साथ चलने वाला है। तो इसको बहुत अच्छे से एक एक क्वेश्चन को ध्यान देना और NCERT Exemplar के क्वेश्चन तभी आप टच करिएगा जब आप कंप्लीट थ्योरी अटेंड कर चुके हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। तो पार्ट वन में हम लोग क्या कवर कर रहे हैं, पार्ट वन में हम लोग कवर कर रहे हैं MCQs, filling in the blanks and true and false. Clear है यहाँ तक? तो चलिए पहला सवाल जो NCERT Exemplar से है, इस टॉपिक से है, चैप्टर नंबर एट से है, वो है आपके सामने, the ratio of eight books to twenty books is. अब ratio आप लोगों ने सिक्स क्लास में बहुत अच्छे से समझा कि वर्ड में ratio कब यूज करता हूं, तो वर्ड ratio कब यूज किया जाता है, चलिए देखिएगा इसको। तो वर्ड ratio तब यूज किया जाता है जब हम कहते हैं कि न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर, ये जो फ्रैक्शन है इसमें हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वन है, एचसीएफ वन होना चाहिए ऊपर नीचे। मतलब कोई भी दूसरा फैक्टर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में कॉमन नहीं दिखना चाहिए अदर देन वन। अगर ऊपर नीचे मुझे वन कॉमन फैक्टर दिख रहा है तो मैं कहूंगा ये जो फ्रैक्शन है ये एक ratio में है, और ratio को दिखाने का जो सिंबल होता है वो होता है एन इज टू डी। इस तरीके से डबल डॉट के थ्रू हम लोग ratio को दिखाते हैं। क्लियर है ये चीज? तो चलिए इस सवाल को सर कैसे करेंगे, तो ये सवाल जो है इसको समझना, एट बुक्स का कंपैरिजन ट्वेंटी बुक्स के साथ किया है। तो हमेशा याद रखना जब भी ratio मतलब कंपैरिजन है दो क्वांटिटी का, अब दोनों क्वांटिटी सेम नेचर की होनी चाहिए तो ही उनका कंपैरिजन हो पाएगा। अब देखो यहाँ पे जैसे बुक्स और बुक्स का कंपैरिजन किया है तो ही कंपैरिजन हो पाएगा, ये एकदम सही है। अब आगे एट टू ट्वेंटी, ये जो वर्ड है टू, इस टू का मतलब होता है ये डबल डॉट। तो ये डबल डॉट हम लोग यूज सिंबल करते हैं टू को रिप्रेजेंट करने के लिए। तो मतलब एट बुक्स ये आगे का न्यूमरेटर दिया है और ट्वेंटी बुक्स ये डिनोमिनेटर दिया है। तो इसको फ्रैक्शन में जब हम कन्वर्ट करेंगे तो ये हो जाएगा आपका एट बुक्स, ठीक है, टू, टू का मतलब अपॉन ट्वेंटी बुक्स। अब देखो यहां पे बुक्स और बुक्स का कंपैरिजन हो रहा है तो ही कंपैरिजन हो सकता है, दोनों सेम नेचर की हैं। अब एट और ट्वेंटी को अगर मैं ध्यान से देखूं तो एट और ट्वेंटी के अगर आप फैक्टर्स देखते हैं तो एट और ट्वेंटी का जो फैक्टर आएगा वो आएगा two into two into two, क्लियर? अपॉन ट्वेंटी के लिए हमारा फैक्टर आएगा two into two into five. तो ये देखो ऊपर नीचे कॉमन फैक्टर्स क्या दिख रहे हैं, जितने भी कॉमन फैक्टर्स हैं उनको आप सिंप्लीफाई कर दीजिए, मतलब काट दीजिए। तो यहां से देखो एक टू से ऊपर नीचे दो टू कट गए, ऊपर नीचे अगेन एक एक टू और कट गया, तो हमारा Ratio जो निकल के आ रहा है वो आ रहा है two by five, that means two is to five. तो हम कहेंगे कि ये जो स्टेटमेंट हमें लिख के दिया है इसका Ratio है हमारे सामने two is to five, A option. आपको समझ आया? क्लियर है? कमेंट बॉक्स में जल्दी से बताते जाइए कि क्वेश्चन नंबर वन से लेके टेन तक ये आपके सामने एमसीक्यूज हैं। क्वेश्चन नंबर वन इसमें से समझ आया कि नहीं, यस या नो? क्लियर? चलिए, तो यहाँ पे बहुत आसान लैंग्वेज में मैंने ये सिखाया कि Ratio का मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वन, और यही चीज मैंने बताया था एट और ट्वेंटी में highest common factor four and four दिख रहा था, फोर इंटू टू दिख रहा था, और यहाँ पे फोर इंटू फाइव दिख रहा था। कॉमन फैक्टर था फोर एंड फोर, हमने उसको काटा, तो जाके टू और फाइव में जो कॉमन दिख रहा है वो इसके साथ भी वन है, इसके साथ भी वन है, तो कॉमन फैक्टर वन और वन होना चाहिए ऊपर नीचे, तभी हम कहेंगे ये Ratio है। तो Ratio क्या निकल के आया, वो आया टू इस टू फाइव। ऐसे मैं चीजों को आप समझ सकते हैं। तो देखिए हमारा ग्रीन टिक भी ए ऑप्शन पे हमें दिख रहा है। आगे मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। तो सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है? सेकंड क्वेश्चन कह रहा है the ratio of the number of sides of a square to, to का मतलब इस तरीके से double dot, the number of edges of a cube. क्या बोल रहा है ये? तो ये दो चीजों के बीच में कंपैरिजन कर रहा है, एक तो number of sides of square and number of edges of a cube. ठीक है, तो क्यूब और स्क्वायर दिखने में कैसा होता है, अगर आप देखेंगे तो ये स्क्वायर है, स्क्वायर वो फिगर जिसकी चारों साइड इक्वल होती हैं, और जब मैं क्यूब की बात करूंगा तो क्यूब मतलब इसमें छह फेसेस होती हैं, और वो छह की छह फेसेस, हर फेस जो है वो स्क्वायर होता है। ठीक है, तो every edge is equal, every edge is equal. अब एज क्या होता है सर? एज का मतलब जब दो फेस आके जिस लाइन पे मीट करती हैं, आप देखेंगे यहाँ पे फ्रंट फेस और साइड फेस आके इस वाली एज पे मीट कर रहा है। तो एज का मतलब जब दो फेसेस आके किसी कॉर्नर पे मिलते हैं, उस लाइन को, जो लाइन फॉर्मेशन होती है उसको हम एज कहते हैं। अब यहाँ पे अब आप अगर चीज देखें तो मैं इसमें डॉटेड लाइन बेसिकली वो पीछे वाला पार्ट बना रहा हूं जो कि विजिबल नहीं है। ये एक थ्री डी व्यू है, ये एक टू डी व्यू है। टू डी में सिर्फ इसका फ्रंट दिखता है, थ्री डी में इसका टॉप, साइड और दोनों साइड मतलब फ्रंट, टॉप और साइड विजिबल होता है। तो इस केस में हम कहते हैं ये थ्री डी व्यू है, ये टू डी व्यू है। अब देखिएगा यहाँ पे बात की गई है नंबर ऑफ साइड्स, तो कितनी ही number of the number of sides of a square, तो number of sides of square, एक स्क्वायर में कितने साइड्स हैं, तो number of sides of square, ठीक है। और दूसरी बात की गई है इन्होंने, अगर डबल डॉट लगा दूं, ठीक है, दूसरी बात इन्होंने क्या की है, द नंबर ऑफ एजेस, तो यहाँ पे नंबर ऑफ एजेस की बात इन्होंने की है, ठीक है, नंबर ऑफ एजेस, मैं एक बार स्पेलिंग करेक्ट कर दूं तो यहाँ पे एजेस ऑफ अ क्यूब, ठीक है। अब आ जाते हैं तो स्क्वायर में कितनी साइड होती हैं, आप कहेंगे सर एक दो तीन चार, तो फोर साइड्स क्योंकि स्क्वायर में होती हैं, और नंबर ऑफ एजेस क्यूब में कितनी होती हैं, तो ये क्यूब है, इसमें एजेस अगर आप काउंट करेंगे तो आप देखेंगे एक, फिर दो, ठीक है, तीन और चार, तो फ्रंट फेस पे चार एजेस दिख रही हैं, ऐसे ही चार एजेस पीछे भी होंगी, तो एक दो तीन और ये चार, तो चार एजेस, चार फ्रंट में चार पीछे। अब देखो ऊपर ये दो मैंने काउंट नहीं की थी, ठीक है, तो चार और चार आठ नौ दस और नीचे की ग्यारह और ये बारह, तो टोटल यहाँ पे ट्वेल्व एजेस होती हैं। फोर इज टू ट्वेल्व का Ratio आपसे पूछ रहा है। अब क्योंकि फोर और ट्वेल्व का अगर मैं फ्रैक्शन बनाऊंगा तो फोर बना है टू इंटू टू से और ट्वेल्व बना है टू इंटू टू इंटू थ्री से। ऊपर नीचे कॉमन Ratio, ठीक है, कॉमन हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वन होना चाहिए। तो यहाँ पे टू से ये टू कट गया, इस टू से ये टू कट गया, कुल मिला के हमारे पास बचा वन बाय थ्री, ठीक है। तो जो Ratio निकल के आया किसमें, number of sides of square and number of edges of cube में, वो वन बाय थ्री आया, इसलिए मैं कहूंगा इसका आंसर डी ऑप्शन है। तो मैंने एक एक बारीक बातें आपको इस क्वेश्चन में समझाई हैं। ये क्वेश्चन टू मार्क्स में भी आपको सब्जेक्टिव पार्ट में दे सकते हैं। क्लियर है? जल्दी से बोर्ड कर लीजिए कॉपी और हम लोग यहां से क्लियर करके डी ऑप्शन चेक कर लेते हैं, क्या इसका आंसर डी है। तो देखिए यस, ग्रीन टिक भी हमारा डी ऑप्शन पे आ रहा है। चलिए क्वेश्चन नंबर टू हो गया, मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो थर्ड क्वेश्चन आपको कह रहा है अब पिक्चर इज 60 सेंटीमीटर वाइड। एक एक फोटो है जो कि 60 मीटर 60 सेंटीमीटर वाइड है और 1.8 मीटर लॉन्ग है। देखो दो अलग-अलग यूनिट्स दिए हैं यहाँ पर। अब यहाँ पे लेंथ और ब्रेथ की बात हो रही है, तो आपको लेंथ दी है 1.8 मीटर, मीटर बड़ा यूनिट होता है इसलिए मैंने बड़ी लाइन ली है, और यहाँ पर जो यूनिट दिया है वो मुझे दिया है सेंटीमीटर में, सेंटीमीटर होता है छोटा, तो यहाँ पे 60 सेंटीमीटर की बात हो रही है, ठीक है। तो the picture is 60 centimetre wide and 1.8 metre long, the ratio of its width, पहले किसकी बात हो रही है, विड्थ की बात हो रही है, फिर लिखा है 2, ठीक है, its perimeter in lowest form is. तो यहां पर ratio हमसे पूछा है कौन सी दो चीजों का, हमसे पूछा है विड्थ, विड्थ टू, टू का मतलब डिनोमिनेटर में क्या जाएगा, इट्स पेरीमीटर, तो इसी चीज का पेरीमीटर, इसका ratio क्या आएगा। तो ये एक रेक्टेंगल हमें नजर आ रहा है, तो हम कह सकते हैं रेड पेन के थ्रू विड्थ हमें दी है 60 सेंटीमीटर और पेरीमीटर का मतलब है, पेरीमीटर का मतलब है सम ऑफ ऑल साइड्स। ये सम तभी होगा जब यूनिट सेम होंगी, बट यहाँ पे तो यूनिट सेंटीमीटर में दी है और यहाँ मीटर में दी है, तो क्या मैं मीटर को सेंटीमीटर में चेंज कर सकता हूँ? यस। कैसे करेंगे? क्योंकि वन मीटर बराबर होता है हंड्रेड सेंटीमीटर के, तो 1.8 मीटर बराबर होगा 1.8 मल्टीप्लाइड विथ 100 सेंटीमीटर के। जब मुझे एक क्वांटिटी पता है, जब मुझे एक की वैल्यू पता है, तो मैं ज्यादा की निकालने के लिए मल्टीप्लाई करूंगा। क्लियर है ये चीज? तो हम 100 से 1.8 को मल्टीप्लाई कर देंगे और ये हमारा आ जाएगा 180 सेंटीमीटर। क्लियर है? तो इस 1.8 मीटर को मैं लिख सकता हूं 180 सेंटीमीटर। अब आप देखिएगा तो यहां पे फाइनली पेरीमीटर क्या निकल के आएगा, तो पेरीमीटर विड्थ अपॉन पेरीमीटर का ratio देना है, तो विड्थ तो 60 सेंटीमीटर है, पेरीमीटर आएगा 180 प्लस 60 प्लस 180 प्लस 60, क्योंकि ये भी 180 होगा लेंथ, ठीक है, और यहाँ पे विड्थ जो होगी ये 60 सेंटीमीटर होगी। तो पेरीमीटर के केस में ऑफ रेक्टेंगल मैं कहूंगा 2 times of length plus breadth, मतलब 180 प्लस 60। क्लियर है? और ये वैल्यू हमारी निकल के आएगी 60 अपॉन 2 मल्टीप्लाइड विथ, तो ये आ जाएगा 0, 6 6 12 13 14, 14 का 4 कैरी 1 240, और ये वैल्यू हमारी निकल के आएगी 60 upon 60 upon 2 into zero is zero, two into four is eight, two into two is four, चार सौ अस्सी। ये शून्य से शून्य कट जाएगा, ठीक है, और 6 और 48, तो देखो ये 6 6, देखो क्या ratio आया, ये आया 6 अपॉन 48। 6 को अगर आप देखेंगे तो ये है 2 इंटू थ्री, और 48 को अगर आप देखेंगे तो 48 में फैक्टर हमें दिख रहा है अगेन 2, क्लियर है, और एक 3 का फैक्टर भी दिख रहा है तो ये 3, और 6 8 टाइम्स होता है 48, तो 6 8 टाइम्स 2 इंटू 3 6, 6 8 टाइम्स 48, ठीक है। क्या मैं 2 इंटू 3 और 2 इंटू 3 काट दूं तो Ratio मेरे पास आ रहा है 1/8 का, तो ये आपके पास Ratio निकल के आया 1:8 का, और यही आपको सॉल्व करना था 1:8। यहाँ पे डी ऑप्शन। मैंने क्या समझाया, बड़े सिंपल लैंग्वेज में समझना। एक पिक्चर है, उस पिक्चर की लेंथ मीटर में दी है, उस मीटर को मैंने सेंटीमीटर में कन्वर्ट किया। इसकी विड्थ मतलब ब्रेथ मुझे दी थी 60 सेंटीमीटर, पेरीमीटर निकाला है सबसे पहले मैंने, और पेरीमीटर निकालने के लिए फॉर्मूला रेक्टेंगल में होता है 2 टाइम्स ऑफ लेंथ प्लस ब्रेथ, ठीक है। कैसे निकलता है सर ये फॉर्मूला? तो इसके लिए हम क्या करते हैं, ये वाली लेंथ को ऐड करते हैं ब्रेथ से, फिर इस लेंथ को ऐड करते हैं और फिर इस ब्रेथ को ऐड करते हैं। तो ये एक्चुअली फॉर्मूला बनता है जब हम length plus breadth plus length plus breadth करते हैं। तो देखो 2L और 2B, तो यहां से 2 कॉमन लेके 2 times of length plus breadth हम ऐसे फॉर्मूले को बनाते हैं। तो कुल मिला के ये आता है 2 मल्टीप्लाइड विथ, जो मैंने यहाँ पे किया 180 centimetre multiplied with 60 centimetre, sorry added with 60 centimetre, यही मैंने यहाँ पे किया है। तो 80 प्लस 60 किया, जो कि वैल्यू 240 आई, तो 2 इंटू टू फोर्टी जब मैंने किया तो ये वैल्यू हमारी आ रही है कितनी, तो ये वैल्यू हमारी आ रही है 2 0 times 0, 2 4 times 8, 2 2 times 4, 480 centimetre. अब Ratio हमें बोला था विड्थ अपॉन पेरीमीटर का Ratio, तो विड्थ इज टू पेरीमीटर ये हमें सवाल में बोला था, विड्थ इज टू पेरीमीटर, इन दोनों का कंपैरिजन करो। तो सर इन दोनों का कंपैरिजन कैसे हो सकता है, दोनों तो अलग अलग क्वांटिटी है। भाई इन दोनों का कंपैरिजन हो सकता है क्योंकि ये दोनों चीजें एक ही फिगर से रिलेटेड है। इसी फिगर की विड्थ या लेंथ या पेरीमीटर या एरिया, किसी का भी वो Ratio निकालने को बोल सकते थे। क्लियर है? तो वन इज टू एट यहाँ पर डी ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 3 में आपका आंसर है। बोर्ड करते हैं क्लियर, आंसर चेक कर लेते हैं। तो यस देखिए ग्रीन टिक भी हमारा वन इज टू एट में आ रहा है। मूव करिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ। तो फोर्थ क्वेश्चन क्या था? फोर्थ क्वेश्चन कह रहा है Neelam's annual income is rupees two double eight triple zero, मतलब दो लाख Eighty eight thousand, two lakhs eighty eight thousand ये इसकी एनुअल इनकम है। एनुअल का मतलब क्या होता है? तो एनुअल का मतलब है पूरी साल की इनकम, बारह महीने की इनकम जो है वो है two lakh eighty eight thousand. Her annual saving amount to rupees thirty six thousand. पूरे साल में उसने कितना पैसा बचाया? तो उसने बचाया है thirty six thousand. The ratio of her savings to her expenditure is, क्या ratio होगा उसकी सेविंग्स का उसके एक्सपेंडिचर से? और टू देखो कहाँ लगा है, तो हमेशा जब भी ratio पूछें वहां पे टू, टू को आपको ऐसे बॉक्स बनाना है। आप देख रहे हैं पिछले तीन क्वेश्चन में मैंने यही किया है। तो आपको ratio क्या देना है, बोर्ड अगर क्लियर कर दूं तो यहां पे समझना हमें ratio क्या देना है। सेविंग्स अपॉन सेविंग्स अपॉन एक्सपेंडिचर, ठीक है। अब देखिएगा तो हमसे जो ratio पूछा है टू का मतलब मैंने अपॉन में लिख दिया, तो कुल मिला के हमें देना था सेविंग्स इज टू, ठीक है। तो आप पहला जो स्टेप लिखेंगे वो लिखेंगे सेविंग्स इज टू एक्सपेंडिचर, ये हमें बताना है खर्चे, ठीक है। अब देखो एक्सपेंडिचर हमें क्या पता है, हमें पूरे सवाल में एक्सपेंडिचर कहीं नहीं दिया, हमें सेविंग्स दिया, हमें हमारे हमारे को उसकी एनुअल इनकम दी है। तो इस तरह के सवालों को देखो सबसे पहले ये दो मार्क्स में भी आ सकता है। तो एक काम करता हूं मैं यहाँ लिख देता हूँ सॉल्यूशन, और देखो इसको सॉल्व करने का एक तरीका प्रॉपर पैटर्न बताता हूँ। तो इसमें आपको क्या करना है कि आपको देखो गिवन क्या है, तो अगर आप देखेंगे तो आपको गिवन है यहाँ पे एनुअल इनकम। चलो तो ये आपको एनुअल इनकम गिवन है, एनुअल इनकम इन रुपीस, ठीक है। तो एनुअल इनकम दी है आपको कितनी, टू लाख एटी एट थाउजेंड, ये साल भर की बारह महीने की एनुअल इनकम दी है। अब यहाँ पे सेविंग्स दी है, तो सेविंग्स आपको कितनी दी है, सेविंग्स यहाँ पे दी है छत्तीस हजार, तो रुपीस थर्टी सिक्स थाउजेंड ये आपको सेविंग दी है। तो इसका मतलब बाकी पूरा जो पैसा है वो साल भर में उसने खर्च कर दिया, ठीक है। कॉमन सी बात है, घर के हजार काम, तो वहां पे पैसा लगेगा, ठीक है। अब जो उसने कमाया वहां पे उसने खर्च किया होगा, जीवन जीने में राशन आया होगा, सिलेंडर आए होंगे, पानी का खर्चा, बिजली का खर्चा, सौ तरह के एक्सपेंडिचर हुए होंगे, और जो उसने फाइनली सेविंग की होगी वो थर्टी सिक्स थाउजेंड है। तो यहाँ पे मैं ऐसा बोल सकता हूं कि खर्चे कितने हुए, तो जितना उसने कमाया, ठीक है, उस कमाने में से माइनस सेविंग कर दूं तो इनकम माइनस देखो फॉर्मूला लिख रहा हूं, इनकम माइनस सेविंग, ये बनता है आपका फॉर्मूला। कॉमन सी बात है, मेरे पास दस रुपए आए, वो दस रुपए में से मैंने दो रुपए दे दिए, तो इसका मतलब मेरे पास बचे कितने, आठ रुपए। तो दस आए, दो जो है मैंने दे दिए, या मैं ऐसा बोलूं कि दस आए उसमें से मैंने आठ बचाए, बाकी खर्चा हो गया। तो कितना खर्चा हुआ, तो टेन माइनस एट करूंगा, दो रुपए का खर्चा मिलेगा। वही यहाँ पे किया। तो एक्सपेंडिचर निकालने के लिए इनकम माइनस सेविंग करनी है। तो इनकम हमारी कितनी थी, टू लाख एटी एट थाउजेंड, ये हमारी इनकम थी, जिसमें से हम सेविंग्स को अगर हटा दें तो हमें ये पता चलेगा कि हमने खर्चा कितना किया है। ठीक है, तो देखो आठ हज़ार में से छः हज़ार गए तो यहाँ पे बचे दो हज़ार। ठीक है, उसके बाद आठ में से तीन गया तो यहाँ बचा पाँच, और आगे के दो को तो हमने छेड़ा ही नहीं था। तो two lakh fifty two thousand rupees जो है, इतना अमाउंट इसने एक्सपेंडिचर खर्चा कर दिया। एक काम करते हैं, इसको एक्सपेंडिचर लिख के एक ब्रैकेट में डाल लेते हैं। ठीक है, तो ये देखिए मैंने इसको एक ब्रैकेट में डाल लिया। अब अब क्या करना है, तो कुल मिला के अब मुझे यहाँ पे ratio निकालना है। तो हमसे ratio पूछा है, और ratio हमसे किस चीज का पूछा था, ratio हमसे पूछा था सेविंग्स इज टू एक्सपेंडिचर। अब निकाल सकते हैं हम, आसान हो गया काम। देखो सेविंग्स हमारी कितनी थी, तो सेविंग्स थी हमारी thirty six thousand is to expenditure हमारा कितना था, तो टू लाख फिफ्टी टू थाउजेंड। ठीक है, यही हमसे पूछा था ratio of her savings to her expenditure. To के बाद जो भी लिखा है वो बाद में आएगा, टू के पहले जो भी लिखा है वो पहले आएगा। ठीक है, तो सेविंग्स इज टू एक्सपेंडिचर, तो इसका मतलब थर्टी सिक्स इज टू, इन दोनों में कॉमन फैक्टर को हमें काटना है तो ही हम ratio बोलेंगे। तो ये हमारा हो जाएगा thirty six thousand divided with two lakh fifty two thousand. तो तीन जीरो से तीन जीरो कट गए, यहाँ पे एक फ्रैक्शन हमें मिला thirty six upon two fifty two. अब हमें क्या देखना है कि इन दोनों में कॉमन क्या है, सिंप्लीफाइड फॉर्म में जब हम कन्वर्ट करेंगे वही हमारा ratio निकल के आएगा। तो 36 का मतलब है 6 इंटू सिक्स इज थर्टी सिक्स, और 252 के फैक्टर्स आप रफ वर्क में निकाल लो। तो 252 के जब आप फैक्टर्स निकालोगे, two one times two, two two times four, two six times twelve, again two four, two six times twelve, two three times six, again three से जाएगा थ्री टू टाइम्स सिक्स, ठीक है, और three one times three, three seven times twenty one. तो मैं देख रहा हूँ टू इंटू थ्री सिक्स होता है, टू इंटू थ्री सिक्स होता है, यहाँ पे भी six into six into seven ये फैक्टर बन के आएगा। और देखो ऊपर नीचे कॉमन सिक्स दिख रहे हैं, दो बार काट दो, तो एक Ratio मिला और वो Ratio मुझे मिला है वन बाय सेवन। इस केस में मैं कहूंगा कि मेरा Ratio आया है वन इज टू सेवन का, और यही आपको करना है। कैसे कन्वर्ट किया? सिंप्लीफाइड फॉर्म में हमें कन्वर्ट करना है। तो हमसे पूछा था सेविंग्स इज टू एक्सपेंडिचर, तो इसको हम जब सिंप्लीफाई करते जाएंगे हम कहेंगे Ratio एक्चुअली वन इज टू सेवन आया है। ये Ratio नहीं था, ये एक फ्रैक्शन था, ठीक है। फ्रैक्शन को Ratio तभी बोलते हैं जब हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वन होता है ऊपर नीचे। आप ऑप्शंस देखेंगे तो ऑप्शन में यहाँ आपको बी ऑप्शन दिख रहा है, क्लियर है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ का बी आंसर यहाँ पे आपके सामने। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। बोर्ड कर लेते हैं क्लियर। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या बोल रहा है? अच्छा देखो हमारा ग्रीन टिक तो बी पे आ ही गया है, तो अभी बताया वन इज टू सेवन कैसे आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर फाइव वो ये रहा। क्या बोल रहा है? Mathematics text book for class six has 320 pages. The chapter symmetry runs from page 261 to page 272. The ratio of the number of pages of this chapter to the total number of pages to the book is. तो यहाँ पे एक बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, बस इसको समझना है हमें हिंदी। क्या बोल रहा है कि mathematics की जो टेक्स्ट बुक है, जो class 6 की बुक है आपकी mathematics की, उसके अंदर जो टोटल पेजेस हैं वो 320 हैं। द Chapter सिमेट्री, एक चैप्टर है, उस चैप्टर का नाम है सिमेट्री, ठीक है, जो इसके बाद का चैप्टर है एक्चुअली, ठीक है। तो एक चैप्टर का नाम है सिमेट्री, वो चालू हो रहा है पेज नंबर 261 से लेके पेज नंबर 272 तक। अब यहाँ पे कह रहा है the ratio of the number of pages, the number of pages of this chapter, इस चैप्टर सिमेट्री की जो बात हो रही है, इसमें टोटल नंबर ऑफ पेजेस का Ratio निकालना है, किसके साथ? टू वर्ड लिखा है, टू को मैंने बॉक्स में डाल दिया। The total number of pages in the book, total कितने पेजेस हैं बुक के अंदर, क्लियर है? मैंने क्या बोला यहाँ पे देखिएगा, हमें क्या क्या गिवन है पहले तो मैं वो लिख लेता हूँ। तो मुझे total number of pages given है, तो total number of pages in book, total number of pages in book, और ये मुझे गिवन है कितनी, तो टोटल नंबर ऑफ पेजेस हैं 320 पेजेस, ठीक है। उसके बाद मुझे दिया है चैप्टर का नाम, तो चैप्टर स्टार्टेड फ्रॉम 260, मतलब पेज नंबर 261, मैं ऐसा बोलूं कि पेज नंबर 261 टू 272 जो चालू हो रहा है हमारा चैप्टर वो 261 पेज से चालू हो रहा है और कहां तक जा रहा है 272 तक। तो therefore total number of pages, total pages या टोटल नंबर ऑफ ना बोल के मैं कहूंगा यहाँ पे total pages of this chapter, इस चैप्टर में कितने पेजेस हैं। तो देखिएगा total pages of this chapter, तो इस, इस चैप्टर में टोटल पेजेस कितने हैं, तो देखो 261 से अगर मैं 270 तक जाता हूं तो 270 तक 10 पेजेस हुए और 12 पेजेस, तो टोटल 12 पेजेस हैं जिसमें ये चैप्टर सिमट गया। 12 पेजेस होंगे। 261 से आप काउंट करना चालू करो तो 261 से 270 तक 10 पेजेस होते हैं और 10 के बाद 2 पेजेस और हैं तो 12 पेजेस, टोटल 12 पेजेस हैं। यहाँ तो ऐसे निकाल लो, यहाँ आप ऐसे भी निकाल सकते हैं कि हाँ ठीक है, ऐसे ही 12 पेजेस हो गया, ठीक है। तो 12 पेजेस जो हैं वो यहाँ पर हैं। अब हम क्या करेंगे, तो हमसे ratio पूछा है, हमसे क्या पूछा है, तो टू फाइंड, तो टू फाइंड ratio, ratio किसका निकालना है, तो ratio हमारा निकालना है the number of pages of this chapter. तो number of pages, number of pages in chapter, जिसमें चैप्टर है वो कितने पेजेस हैं, upon number of, number of, number of total number of, total number of pages in book, book के अंदर टोटल कितने पेजेस हैं, ठीक है, ये हमारा सवाल है। तो हम देखेंगे यहाँ पे number of pages in this chapter is 12, 12 upon total कितने पेजेस थे बुक में, तो वो थे 320। अब इसको सिंप्लीफाई करना है तो ही हम ratio दे पाएंगे। तो इसको सिंप्लीफाई करने के लिए क्या मैं यहाँ पे बोलता हूँ, टू इंटू सिक्स ट्वेल्व होता है, ठीक है, या 6 को थोड़ा और तोड़ के लिख दें तो टू इंटू थ्री कर लेते हैं। तो देखो two into two four, four into three is twelve, twelve को मैंने फैक्टर्स में तोड़ दिया। 320 के फैक्टर्स बताइए, तो 320 के लिए आप कहेंगे सर टू इंटू फाइव तो टेन बनाता है, और 32 कैसे बनता है, तो 32 बनता है जब मैं यहाँ पर आ, देखो आप 32 बनता है two one times two, two six times twelve, two eight times sixteen और two four times eight and two two times four. तो 2 जब 5 टाइम्स मल्टीप्लाई होता है, समझ आ रही है मेरी बात? मैंने क्या किया, मैंने कुल मिला के फैक्टर निकाले हैं 320 के। 320 में से एक 10 का मल्टीप्लिकेशन मैंने अलग किया, 32 इंटू टेन किया, वो 10 के फैक्टर हैं टू इंटू फाइव, और 32 के फैक्टर हैं जब टू फाइव टाइम्स मल्टीप्लाई होगा।
ऊपर नीचे कॉमन फैक्टर्स को कट कर दो, तो टू से ये टू से, इस टू से ये टू से, तो इसका मतलब ऊपर नीचे मैंने टू दो दो बार मुझे दिख रहा था, चार कॉमन दिख रहा था, मैंने चार को काट दिया। अब मेरे पास क्या बचा, तो मेरे पास बच रहा है three upon two into two four, four into two is eight, eight into five is forty, forty into two is eighty. तो थ्री बाई एट्टी, इसमें कुछ भी कॉमन नहीं है, तो यही हमारा Ratio निकल के आया, यही हमें पता करना था। तो फाइनली हमारा Ratio निकल के आया है three is to eighty, clear. और थ्री इज टू एट्टी यहाँ पर सी ऑप्शन में मुझे दिख रहा है। तो आप इसको कॉपी करिए पूरे प्रॉपर तरीके से ऐसे ही, और ये दो मार्क्स में सवाल आ सकता है सब्जेक्टिव के अंदर। तो एमसीक्यू बहुत प्यारे क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको सॉल्व करने का एक एक तरीका, एक एक पैटर्न मैं समझा रहा हूँ। तो एमसीक्यूज को कैसे सॉल्व करते हैं वो आपके सामने आंसर कैसे निकला। चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। फाइव कर दिया क्लियर, क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो ये आंसर देखो थ्री इज टू एट्टी आ गया, ग्रीन टिक, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिएगा, in a box the ratio of red marble, एक बॉक्स के अंदर, एक बॉक्स के अंदर कुछ मार्बल्स हैं, मार्बल्स का मतलब पत्थर के टुकड़े हैं या कच्चे हैं या कुछ भी ऐसा मार्बल बोला है उन्होंने, ठीक है। In a box the ratio of the red marbles, और वो रेड कलर के हैं, ठीक है, टू ब्लू मार्बल्स। अब देखो टू लिखा है तो टू को एक बॉक्स में डाल देता हूं, तो in a box the ratio of red marbles to blue marbles, ठीक है, ये Ratio हमें दिया है सेवन बाय फोर का, ये रहा seven by four. Which of the following could be the total number of marbles in the box? आप बताइए टोटल इस बॉक्स में कितने मार्बल्स हैं, तो टोटल कितने मार्बल्स हैं यहां पे देखिएगा, red marbles, red marbles to blue marbles हमें बोला है, और ये Ratio हमें दिया है, और Ratio दिया है इसका मतलब सेवन बाय फोर Ratio बोला है। Ratio का मतलब ये होता है कि इसमें जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है वो है वन, और ये तभी बना होगा जब हमने कॉमन चीज़ों को ऊपर नीचे काटा होगा। तो मैं बोलता हूँ वो कॉमन चीज़ें ऊपर नीचे x एक फैक्टर था जिसको मल्टीप्लाई किया। जब मैं x वो अननोन क्वांटिटी डाल देता हूँ कि वो कॉमन क्या चीज़ें थी जिसको काट के ही Ratio बनाया गया, तब ये चीज Ratio नहीं, ये फ्रैक्शन बन जाता है। इसका मतलब जो रेड मार्बल थे वो थे सेवन एक्स, तो यहाँ पे जो रेड मार्बल थे, ठीक है, वो रेड मार्बल थे सेवन एक्स। अब Ratio से हट गया। हमेशा याद रखना जब भी आपको कोई चीज Ratio से रिमूव करनी है, सेवन इज टू फोर दिया था, अगर मुझे ये इस टू का साइन रिमूव करना है, ये टू का साइन रिमूव करना है, तो मैं एक अननोन क्वांटिटी को दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दूंगा। ये हो जाएगा सेवन एक्स, ये हो जाएगा फोर एक्स, फिर ये Ratio का साइन हट जाता है।
ये डबल डॉट हट जाता है, रिमूव करने का सबसे अच्छा तरीका। तो यहाँ पे जो रेड मार्बल है वो है सेवन एक्स, जो ब्लू मार्बल है, ठीक है, तो ब्लू मार्बल जो है वो यहाँ पर है फोर एक्स। और टोटल कितने मार्बल हैं, तो मैं कहूँगा टोटल नंबर ऑफ मार्बल्स इसमें कुछ एक्स होंगे। तो in a box the ratio of the red marbles to the blue marbles is seven is to four, which of the following could be the total number of marbles in the box. तो सेवन प्लस फोर, टोटल मार्बल्स कैसे निकालेंगे देखना। तो टोटल मार्बल्स यहाँ पर हम कहेंगे ये वैल्यू आ जाएगी seven x plus four x और ये हमारी वैल्यू आ जाएगी इलेवन एक्स, ठीक है। सेवन प्लस फोर कर दीजिए, ये आ जाएगी इलेवन एक्स। तो इलेवन एक्स, अब टोटल मार्बल कितने, तो टोटल मार्बल अगर मैं बोलता हूं मान लो y, ठीक है, तो यहां से अब मुझे क्या करना है, मुझे यहां पे ये देखना है ये ratio, मतलब ये बेसिकली जो वैल्यूज दी हैं इस पे भी ध्यान देना है। तो यहाँ पे अगर मैंने लिया 18, मान लो 18 लिया, कि मैं बोलता हूं कि टोटल मार्बल जो एक बैग के अंदर थे वो 18 थे, मान लो, लेट इट बी 18, ठीक है, इसका मतलब 11x की वैल्यू 18 के बराबर होनी चाहिए थी, ठीक है। 11 में ऐसा क्या मल्टीप्लाई करूं कि मेरी वैल्यू 18 आ जाए, तो ये पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है, ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। अब नेक्स्ट लेट इट बी 19, क्या मैं 11 इंटू एक्स में कोई चीज ऐसी 11 में मल्टीप्लाई करूंगा कि मेरी वैल्यू 19 आए? तो ये भी चीज पॉसिबल नहीं है कि x में ऐसी कोई चीज मल्टीप्लाई, मतलब 11 के साथ ऐसी कोई चीज मल्टीप्लाई नहीं कर सकते कि वैल्यू 19 आए। सर आप ये क्यों कर रहे हो, अगर कई बच्चों के मन में ये सवाल है तो आप पहले तो फिर से समझना मैंने क्या किया। मैंने ये पता किया कि बैग में टोटल नंबर ऑफ मार्बल कितने हैं, 11x है। अगर 11x की वैल्यू 18 के बराबर है तो x की वैल्यू एक नेचुरल नंबर आना चाहिए। नेचुरल नंबर आना चाहिए मतलब उसकी काउंटिंग जीरो नहीं होनी चाहिए, कोई नेचुरल नंबर होना चाहिए वन से लेके आगे तक के नंबर। अब यहाँ पे जब मैं x की वैल्यू ढूंढूंगा तो वो 18 बाई इलेवन आएगा, एक फ्रैक्शन आएगा, वो नेचुरल वैल्यू नहीं आ रही, ठीक है। 19 लूंगा तो अगेन x की वैल्यू एक नेचुरल नंबर नहीं आ रही है, तो मैं क्या करूंगा, मैं मान लेता हूं 21, ठीक है, लेट इट बी 21। तो 11 में क्या ऐसा कुछ मल्टीप्लाई कर सकता हूं कि मेरी वैल्यू 11 आए? तो आप कहेंगे नहीं, ठीक है। अब अगर मैं यहां पे बोलता हूं कि लास्ट डी ऑप्शन, और मैं ये बोलता हूं कि let it be, let it be 22, तो यस 11 में जब मैं 2 का मल्टीप्लिकेशन करूंगा तो ये 22 आएगा। मतलब इस बॉक्स के अंदर, जिस बॉक्स की वो लोग बात कर रहे थे, इस बॉक्स के अंदर 22 टोटल मार्बल हो सकते हैं। इसमें से जो 7x है, मतलब इसमें से जो 14 मार्बल हैं वो रेड कलर के हो सकते हैं, ठीक है, और बाकी बचे हुए जो 8 मार्बल हैं वो ब्लू कलर के हो सकते हैं। क्लियर है? अब आप देखेंगे 14 प्लस 8 22 भी दे रहा है, तो टोटल मार्बल, ठीक है, वो 22 होंगे। मतलब मेरा आंसर है डी ऑप्शन। और यहां से ratio बनता हुआ मुझे नजर आ रहा है, red marble 7x, blue marble 4x। और जब मैं x की जगह 2 डाल रहा हूं तो 14 आ रहा है, और 4 इंटू एक्स, एक्स की जगह जब 2 डाल रहा हूं तो 8 आ रहा है। तो यहाँ पे चीजें सॉल्व हो रही हैं, क्लियर है, सॉल्यूशन मिल रहा है। तो हम कहेंगे yes, total number of marble जो है वो 22 है, 14 रेड एंड 8 ब्लू। खत्म बात। चलो बोर्ड कर लेते हैं क्लियर, आंसर चेक कर लेते हैं। तो यस देखिए हमारा ग्रीन टिक भी डी ऑप्शन पे हमें दिख रहा है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर सेवेंथ क्या कह रहा है, इसको देखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ कह रहा है ऑन अ शेल्फ, शेल्फ मतलब आपके घर में कोई अलमीरा है, ऐसे कोई खाने बने हुए हैं, ठीक है, उसके ऊपर आप कोई चीज रखते हो, यहाँ पे इन्होंने बुक्स रखी हैं। तो on a shelf books with green cover, अब कुछ बुक्स हैं जिनके कवर ग्रीन है, and that with brown cover are in the ratio two is to three. ये बोल रहा है एक शेल्फ में कुछ बुक्स रखी हैं और उसमें जो ग्रीन कवर की बुक्स हैं, ग्रीन कवर बुक्स 2, अब सर यहां तो 2 नहीं लिखा था, ठीक है, तो आप कैसे बोल सकते हो डिनोमिनेटर जो है वो ब्राउन कवर बुक्स होंगी। देखो वो भी चीज मैं समझाता हूं, देखो ये सब इंग्लिश का खेल है। ब्राउन कवर बुक्स, यहां पे हम बोल देते हैं ब्राउन कवर बुक्स, ये ratio बेसिकली इन्होंने दिया है। तो देखो यहां पे इन्होंने बोला है एक शेल्फ में बुक्स विथ ग्रीन कवर, ठीक है, बुक्स रखी है ग्रीन कलर की, एंड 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 का मतलब है और की बात हो रही है, और क्या है तो विथ ब्राउन कवर बुक, तो ब्राउन कवर की बुक्स भी हैं। आर इन ratio, वो एक ratio में है, ये क्लियरली स्टेटमेंट बोला है। तो पहले जिसकी बात हो रही है उसके लिए वैल्यू है 2, तो मतलब green cover books two by three का ratio है टू ब्राउन कवर बुक्स। मैंने क्या बोला यहां पे, मैंने ये बोला कि आर इन ratio ये वर्ड क्योंकि बोला था, ठीक है, वो पहले जिसकी बात हो रही थी वो वैल्यू 2 है, तो बुक्स विथ ग्रीन कवर 2 और बुक्स विथ ब्राउन कवर 3, ये ratio दिया है टू बाय थ्री। तो ये मैंने इंग्लिश के स्टेटमेंट से ही ratio निकाला, ठीक है। If there are 18 books with green cover, अब इन्होंने क्लियरली बोला है कि total number of, total number of books Total number of books with green colour, जिनका ग्रीन कलर है, with green colour is equals to, तो ये हमें दी है कितनी, 18, 18 दी है, क्लियरली बोल दिया 18 बुक्स हैं with green cover. Then the number of books with brown cover. आप बताइए ब्राउन कवर की बुक्स कितनी है, ये 3 नहीं है, कितनी है वो निकलेगा जब आप एक अननोन क्वांटिटी 3 के साथ मल्टीप्लाई करोगे। मैं क्या बोल रहा हूँ वो मैं समझा रहा हूँ। तो ये चीजें हमें गिवन थी, ठीक है, ये हमें गिवन था, हमें पता क्या करना है, तो टू फाइंड लिख देते हैं यहाँ पे। हमें पता करना है total number of books, total number of books with brown colour, ठीक है, ये हमें पता करना है। चलो तो हम कैसे पता करेंगे, तो सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें ratio का साइन हटाना है। जो ratio हमें दिया है टू बाय थ्री, तो ये साइन हमें रिमूव करना है। तो let the total number of books, total number of books with green colour, अब यहाँ पे लेट क्यों किया अभिषेक सर, ये तो ऑलरेडी 18 दिया हुआ है, तो 18 दिया है, बट जब मैं ratio की बात करूंगा, अगर मुझे ये नहीं दिया होता और मुझे अगर ratio का साइन हटाना है, अभी पिछले क्वेश्चन मैंने क्या बताया, ratio का साइन रिमूव करना है, तो यहाँ पर मैं जब ये ratio का साइन रिमूव करूंगा, क्योंकि ये मुझे दिया था टू इज टू थ्री, ये जो डबल डॉट है इसको रिमूव करने के लिए मैं एक अननोन क्वांटिटी यहाँ मल्टीप्लाई कर दूंगा। तो let the total number of books with green cover is equals to two x, और वही जो अननोन क्वांटिटी मैंने 2 के साथ मल्टीप्लाई की है वही 3 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे आ जाएगा let the total number of, let the total number of books with red colour, नहीं sorry with brown colour, brown की बात हो रही है ना, तो brown cover is equals to three x. अब देखो total, total number of books with green cover two x है, तो अगर मैं इसको बोलूं ये इक्वेशन है मेरी सेकंड, और ये वाली जो इक्वेशन इन्होंने 18 दी है ये है फर्स्ट, तो दोनों तरफ सेम स्टेटमेंट है, total number of books with green colour, total number of books with brown colour. देखो total number of books with green colour cover, यहाँ पे भी ग्रीन कवर है, यहाँ पे भी ग्रीन कवर है, सेम स्टेटमेंट है। तो ये हमें एक फिगर दिया है, फिक्स कांस्टेंट वैल्यू दी है 18, और यहाँ पे एक वेरिएबल के साथ वैल्यू दी है 2x। तो यहाँ पे एक इक्वेशन बना सकते हैं, therefore 1 is equals to 2, मतलब फर्स्ट इक्वेशन 2 के बराबर है, तो हम बोल सकते हैं कि 18 is equals to 2x।
और x की वैल्यू आएगी 18 बाय टू और ये वैल्यू आएगी 9। तो वो जो अननोन क्वांटिटी मैंने ली थी x, उसकी वैल्यू आ गई है 9। इस 9 को उठाओ, आप ब्राउन कवर की बुक्स 3 के साथ मल्टीप्लाई कर दो, तो 3 इंटू एक्स था, इसका मतलब 3 इंटू नाइन हो जाएगा और ये वैल्यू हमारी आ जाएगी 27। ये चीज समझ आ रही है? तो अगर 18 बुक ग्रीन कवर के साथ हैं तो 27 बुक्स जो हैं वो ब्राउन कवर के साथ होंगी। 27 बुक्स ब्राउन कवर के साथ, ये आएगा आपका सी ऑप्शन। क्लियर है? तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवेंथ का आंसर सी आया। कैसे आया वो मैंने समझाया आपको। जो ratio दिया है उस ratio को हटाना है। Ratio को हटाने के लिए एक अननोन क्वांटिटी मल्टीप्लाई करनी है ऊपर नीचे। जब आप अननोन क्वांटिटी ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करोगे तो आप देखोगे इसकी वैल्यू 2x आएगी, इसकी वैल्यू 3x आएगी। 2x की वैल्यू 18 दी है, उन दोनों को सब्सटीट्यूट करके x निकलेगा, वो x की वैल्यू हम डालेंगे 3 के साथ। क्लियर है? चलिए बोर्ड कर देते हैं क्लियर। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 8 क्या कह रहा है, ये देखो आंसर भी हमारा ग्रीन टिक भी सी ऑप्शन पे आया है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 8 क्या कह रहा है, the greatest ratio, the greatest ratio among the ratios two is to three and five is to eight, seventy five is to one twenty one and forty is to twenty five is. तुम्हें चार ratio दिए हैं, उसमें बड़ी वैल्यू कौन सी है देखना। एक ratio मुझे दिया है टू बाय थ्री, एक ratio मुझे दिया है फाइव बाय एट, एक ratio मुझे दिया है seventy five by one twenty one, ठीक है, और एक ratio मुझे दिया है फोर्टी बाय ट्वेंटी फाइव, ये भी एक ratio दिया है, ठीक है। इसमें बड़ी वैल्यू क्या है, तो पहली बात देखो ऊपर नीचे हाईएस्ट कॉमन फैक्टर 1 है, ऊपर नीचे हाईएस्ट कॉमन फैक्टर 1 है, ऊपर नीचे हाईएस्ट कॉमन फैक्टर 1 है, ऊपर नीचे एक कॉमन फैक्टर 5 दिख रहा है, तो इसको पहले सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। 40 बाय 25 को जब मैं सिंप्लीफाई करूंगा तो यहां से 4 इंटू टेन बन रहा है, या 4 इंटू, मैं ऐसा बोल दूं 5 इंटू एट और यहाँ पे 5 इंटू फाइव, तो 40 बाय 25 को जब मैं सिंप्लीफाई करूंगा तो यहाँ पे आ जाएगा 5 इंटू एट फोर्टी फाइव और 5 इंटू फाइव ट्वेंटी फाइव, ऊपर नीचे 5 से 5 कट जाएगा, ratio आएगा एट बाय फाइव। तो यहाँ पे एक ratio है वो है एट बाय फाइव। अब मैं बता सकता हूं कि इसमें बड़ा कौन सा है। अब बड़ा कैसे बताते हैं, तो आपने फ्रैक्शन चैप्टर पढ़ा है, ठीक है, वहां पे आपने पढ़ा, पढ़ा था कि डिनोमिनेटर देख के ग्रेटेस्ट बता सकते हैं। तो डिनोमिनेटर अगर मैं देखूं तो सबके डिनोमिनेटर यहाँ पे 3 है, यहाँ पे 8 है, कॉमन नहीं है, ये 121 है, ये 5 है, तो कॉमन तो कुछ भी नहीं है।
इसको पहले कॉमन बनाना पड़ेगा। कॉमन बनाने के लिए हम एलसीएम लेंगे। किसका एलसीएम लेंगे? हम एलसीएम लेंगे LCM of three comma eight comma one twenty one comma five का। ठीक है, तो इनका एलसीएम कितना आएगा? तो ये हमारा आ जाएगा three into eight is twenty four, twenty four into five, तो twenty four into five into one twenty one, कुल मिला के इनका आएगा three into eight into one twenty one into five. ये एक एलसीएम वैल्यू आएगी जिसको सॉल्व करके देखने की जरूरत अभी नहीं है। क्या करना है सर फिर? टू बाय थ्री है तो टू बाय थ्री है, इसका एलसीएम क्या होगा? तो देखो थ्री की जगह पे मैं लिख सकता हूं ये एलसीएम की वैल्यू, तो three multiplied with eight multiplied with one twenty one multiplied with five. इसका भी एलसीएम क्या होगा? तो इसका भी एलसीएम होगा three into eight into one twenty one into five. इसका भी एलसीएम होगा कितना? तो three into eight into one twenty one into five. इसका भी एलसीएम होगा किसका? फाइव के साथ, तो ये हो जाएगा three into eight into one twenty one upon into five. तो कुल मिला के जब भी आपको बड़ा बताना है, बड़ा तभी बता सकते हो जब डिनोमिनेटर सेम होगा, और डिनोमिनेटर सेम करने के लिए आप लोग एलसीएम लेंगे सारे डिनोमिनेटर्स का, क्योंकि सारे डिनोमिनेटर्स आप देखेंगे यहाँ पे ये भी प्राइम है, ये भी प्राइम है, ये 11 इंटू इलेवन का है, ये two into two into two का है, कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं दिख रहा, लोएस्ट कॉमन फैक्टर कॉमन कुछ नहीं दिख रहा, तो इस कारण हमने मल्टीप्लाई किया है। अब न्यूमरेटर, तो थ्री के टेबल में ये कहाँ आएगा? तो ये आएगा eight into one twenty one into five, मतलब ऊपर का टू जो है वो मल्टीप्लाई हो जाएगा किसके साथ? Eight into one twenty one into five के साथ। ऐसे ही ये वाला एट है, ये रहा एट, तो डिनोमिनेटर में एट है, यहाँ पे भी डिनोमिनेटर में एट है, तो यहाँ पे three into twelve into five जो है वो फाइव के साथ मल्टीप्लाई होगा, तो फाइव ऑलरेडी न्यूमरेटर में था, five into three into one twenty one into five. देखो क्या कर रहा हूं मैं, मैं कुल मिला के इसके डिनोमिनेटर और इसके डिनोमिनेटर को देख रहा हूं, तो इसके डिनोमिनेटर में एट है, एट के टेबल में ये डिनोमिनेटर आएगा three into one twenty one into five times, उसको मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूं न्यूमरेटर के साथ। ऐसे ही यहां पर है वन ट्वेंटी वन के टेबल में सेवेंटी फाइव जो ऊपर दिया है, सेवेंटी फाइव यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है किसके साथ? तो सेवेंटी फाइव मल्टीप्लाई हो रहा है यहाँ पर, सेवेंटी फाइव किसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है? तो सेवेंटी फाइव मल्टीप्लाई हो रहा है three into eight into five के साथ, three into eight into five के साथ। ऐसे ही फाइव है तो फाइव मल्टीप्लाई होगा, मतलब एट मल्टीप्लाई होगा, न्यूमरेटर में एट है, एट मल्टीप्लाई होगा, किसके साथ एट मल्टीप्लाई होगा, तो three into eight into one twenty one के साथ, three into eight into one twenty one के साथ, क्योंकि जो डिनोमिनेटर रहता है उसको छोड़ दो, बाकी जो वैल्यूज है वो न्यूमरेटर के साथ मल्टीप्लाई हो जाएंगी। ये आपको करना था, इसकी वैल्यू निकाल लीजिए, तो ये आएगा टू इंटू एट सिक्सटीन और सिक्सटीन इंटू फाइव, तो यहाँ पे लिख लेते हैं, तो यहाँ पे भी वन ट्वेंटी वन है, यहाँ पे भी वन ट्वेंटी वन है, यहाँ नहीं है, यहाँ पे भी वन ट्वेंटी वन है, ठीक है। एक काम करते हैं, two into eight is sixteen, sixteen into one twenty one into five और सिक्सटीन इंटू फाइव, तो ये होगा एट्टी। तो हम ऐसा लिख सकते हैं सिक्सटीन और फाइव का मल्टीप्लिकेशन, तो six into five is eighty, sixteen into five is eighty, eighty into one twenty one इसका न्यूमरेटर आएगा, इसका न्यूमरेटर आएगा फिफ्टीन इंटू फाइव, तो fifteen into five is seventy five multiplied with one twenty one, ठीक है। यहाँ पे आएगा three into five is fifteen, fifteen into eight, तो ये आ जाएगा seventy five into three into five is fifteen, fifteen into eight, तो fifteen into eight is four one twenty, fifteen into eight is one twenty, ठीक है। यहाँ पे, यहाँ पे आपका वन ट्वेंटी वन मल्टीप्लाई होगा eight into three, eight into three is twenty four, twenty four into eight, तो ट्वेंटी फोर इंटू एट कर लो, four into eight is thirty two, three two into eight is sixteen, plus three is nineteen, one ninety two. तो ये मैंने सबके न्यूमरेटर लिख दिए। आप देखेंगे 121 के साथ 75 मल्टीप्लाई करूं या 121 के साथ 192 मल्टीप्लाई करूं, तो इसमें और इसमें बड़ा जो है वो इसमें आएगा, और यहाँ पे 121 है तो 80 छोटा है, 75 छोटा है, 121 बड़ा है, तो कुल मिला के या तो ये बड़ा है या तो ये बड़ा है, ठीक है। ये दोनों छोटो वैल-, छोटी वैल्यू है क्योंकि यहाँ पे भी 121 है, यहाँ पे भी 121 है, यहाँ पे भी 121 है। 121 के साथ 80 मल्टीप्लाई करूंगा या 75 मल्टीप्लाई करूंगा, जो भी मल्टीप्लाई करूं जो भी आंसर आए वो छोटी आएगी, क्योंकि 121 के साथ तीन डिजिट का बड़ा नंबर मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूं, तो यहाँ पे वैल्यू बड़ी आएगी एज कंपेयर टू दिस। तो ये आंसर नहीं है, ये आंसर नहीं है। अब आंसर या तो ये है या तो ये है, तो मतलब मेरा आंसर या तो 75 बाय 121 है या 40 बाय 25 है। तो पहले तो ऑप्शन देख लेता हूँ, तो एक ऑप्शन ये भी दिया है और एक ऑप्शन मुझे forty is to twenty five का भी दिया है, तो मेरा आंसर सी या डी में से है। तो इसको आपको मल्टीप्लाई करके देखना पड़ेगा, कर लो। देखो ट्वेल्व इंटू सेवेंटी फाइव अगर मैं करता हूँ तो यहाँ पे कर लेते हैं रफ वर्क में, सेवेंटी फाइव इंटू ट्वेल्व, तो two into five is ten, ten का जीरो कैरी वन, फोर्टीन और fifteen cross one into five is five, one into seven is seven, zero दस, दस का जीरो कैरी वन, आठ और नौ, नौ सौ, तो यहाँ पे ये आ जाएगा नौ हजार।
ठीक है, 75 इंटू वन ट्वेंटी नाइन थाउजेंड। अब 121 इंटू वन नाइन्टी टू अगर करता हूं तो ये आ जाएगा 121 इंटू वन नाइन्टी टू, तो two one times two, two two times four, ये two forty two cross nine one times nine, nine two times eighteen, eighteen का एट कैरी वन, ये आ गया one zero eight nine double cross और one into one one, one into two is one, one into one is one, तो टू नौ और चार तेरह, तेरह का तीन कैरी वन, नौ और दस और बारह, बारह का दो कैरी वन, two three two three two, ये और बड़ी वैल्यू आ रही है। इसका मतलब मैं कहूंगा एट बाय फाइव मतलब फोर्टी बाय ट्वेंटी फाइव एक बड़ा ratio है। फोर्टी बाय ट्वेंटी फाइव मतलब डी आंसर है। क्या किया समझ आया? थोड़ा सा मल्टीप्लिकेशन था लेकिन हमें चीजें समझनी पड़ेंगी। तो फाइनली क्वेश्चन नंबर एट्थ का आंसर है डी ऑप्शन। बोर्ड कर लेते हैं क्लियर, और क्वेश्चन नंबर एट्थ देखिएगा, ये हमारा टिक आया है डी ऑप्शन पे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर एट्थ हमने सॉल्व किया। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की तरफ। तो ये क्या बोल रहा है इसको देखो, there are B boys and G girls in a class. एक क्लास के अंदर कितने लड़के हैं और कितनी लड़कियां हैं ये तुम्हें एक लेटर के थ्रू बताया है। तो बॉयज कितने हैं, बी बॉयज हैं, ठीक है, और गर्ल्स कितनी हैं, जी गर्ल्स हैं, ठीक है। The ratio of the number of boys, अब देखो वर्ड बोला है ratio, किसका ratio दिया है, the number of boys to, two को मैं यहाँ पे एक बॉक्स में डाल देता हूं, the total number of students in the class. अब किसका ratio बताया है, ratio बताया है बॉयज का, किसके साथ, total number of students in the class. लेकिन टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स तो हमें पता ही नहीं है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हम एक काम करते हैं कि हम सबसे पहले यहाँ पे लिख लेते हैं गिवन, और गिवन में मुझे क्या क्या है वो लिख लेता हूँ। तो नंबर ऑफ बॉयज, ठीक है, तो नंबर ऑफ बॉयज ये हमें एक लेटर दिया है small B, and number of girls, तो नंबर ऑफ गर्ल्स ये हमें एक लेटर दिया है जी, स्मॉल जी, ठीक है। अब टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने होंगे, तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स मतलब दोनों लड़के और लड़कियां मिला के कितने होंगे, तो B प्लस जी होंगे, ये चीज क्लियर है। तो total number of students B plus G होंगे, ठीक है। अब ratio किसका पूछा है, तो ratio इन्होंने हमसे पूछा है, ratio इन्होंने हमसे पूछा है नंबर ऑफ बॉयज, तो नंबर ऑफ बॉयज Is to is to two two लिखा था ना, टू के लिए हमने वो सिंबल लगाया double dot, the number of students, तो total number of students, total number of students, ठीक है। अब इसके बाद क्या करना है हमें, तो इसके बाद हमें नंबर ऑफ बॉयज कितने दिए हैं, ये दिए हैं बी, ठीक है, और टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं, ये है बी प्लस जी। तो फाइनली हमारा Ratio क्या आया, तो Ratio हमारा आ रहा है यहाँ पर B upon B plus G, कोई इशू नहीं, ठीक है, ये आ गया आंसर। अब आप देखो B upon B plus G, ये है हमारे पास ऑप्शन ए, ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का आंसर है ए ऑप्शन। तो इस प्रकार से बहुत प्यारा सवाल, ये 10 क्वेश्चन जो है ये एमसीक्यू के हैं, ठीक है। देखिए आंसर ए है, यस, ग्रीन टिक भी हमारा ए पे ही हमें मिल रहा है। मूव करते हैं लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेंथ। तो एमसीक्यू का क्वेश्चन नंबर टेंथ हमें क्या कह रहा है, ये कह रहा है if a bus travels 160 kilometre in 4 hours, 4 घंटे के अंदर कोई बस 160 किलोमीटर का रास्ता कवर करती है, और एक ट्रेन है जो 320 किलोमीटर कवर करती है 5 घंटे के अंदर। तो ये हमें दिया है ट्रेन का डाटा और ये हमें दिया है बस का डाटा। तो ये है बस का डाटा कि इतने टाइम में इतना किलोमीटर, इतने टाइम में इतना किलोमीटर, ट्रेन और बस का डाटा हमें मिल गया। एट यूनिफॉर्म स्पीड, अगर दोनों की स्पीड सेम रहती है, then the ratio of the distances travelled by them in 1 hour, एक घंटे में Ratio बताइए क्या बनेगा, एक घंटे का Ratio क्या बनेगा। तो हमें डाटा क्या दिया है, तो सबसे पहले हम डाटा लिख लेते हैं। 2 मार्क्स का सवाल है और इस प्रकार के क्वेश्चन आ सकते हैं। देखिएगा गिवन में हमें उन्होंने बोला है बस ट्रेवल्स, बस ट्रेवल्स 160 किलोमीटर, ठीक है, इन, इन कितने घंटे के अंदर, 4 आवर्स के अंदर। तो हम एक काम करते हैं, स्टेटमेंट लिखते हैं, in 4 hours, in 4 hours bus travels कितना रास्ता, तो बस ट्रेवल कर रही है 160 किलोमीटर, 160 किलोमीटर, ठीक है। और इन 5 आवर्स, 5 घंटे के अंदर अगर आप देखेंगे तो ट्रेन ट्रेवल्स, ट्रेन कितना ट्रेवल कर रही है, तो ट्रेन ट्रेवल्स, ट्रेन कितना ट्रेवल कर रही है, तो 5 घंटे में ट्रेन ट्रेवल कर रही है 320 किलोमीटर। क्या मैं इस डाटा से यूनिटरी मेथड का यूज करते हुए, देखो मुझे 4 घंटे का डाटा पता है और यहाँ पे मुझे 5 घंटे का डाटा पता है, तो मैं रेड पेन से यहाँ पे 1 आवर का डाटा निकालता हूँ। Therefore in वन आवर, एक घंटे का डाटा, जब मुझे ज्यादा के बारे में पता है, मुझे कम के बारे में पता करना है, तो हम डिवाइड करते हैं। तो in one hour bus travels, एक घंटे में बस कितना ट्रेवल करेगी, तो बस ट्रेवल करेगी 160 बाय 4, डिवाइड करना है इतना किलोमीटर, ठीक है। तो वन आवर, तो ये फोर जो है ये 160 के नीचे चला जाएगा। जब बड़ा दिया है फिगर, छोटा पता करना है तब डिवाइड करते हैं, जब छोटा पता है बड़े का पता करना है तब मल्टीप्लाई करते हैं। तो इस केस में हम डिवाइड करेंगे, क्लियर है। और 160 बाय 4 का मतलब क्या होता है, तो ये आ जाएगा आपका 40 किलोमीटर। कैसे आया सर 40 किलोमीटर? तो हमने क्या किया, 4 से 160 को कट लगाया, मतलब हमने कॉमन फैक्टर ऊपर नीचे सिंप्लीफाइड कर दिया। 4 इंटू फोर सिक्सटीन, तो ऊपर आएगा 40, ये था 4 इंटू फोर इंटू टेन, तो 4 से 4 कट गया और 4 इंटू टेन फोर्टी आंसर आया। क्लियर है? यहां पे ऐसे ही देयरफॉर इन वन आवर, एक घंटे के अंदर ट्रेन ट्रेवल्स, ट्रेन कितना ट्रेवल कर रही है, तो ट्रेन ट्रेवल कर रही है 320 बाय फाइव, तीन सौ बीस बाय पांच किलोमीटर। और ये वैल्यू हमारी कितनी आएगी, तो देखो फाइव सिक्स टाइम्स डिवाइड कर दो, आप रफ में भी डिवाइड करके देख सकते हो। तो 320 को जब 5 से डिवाइड करोगे तो ये आएगा फाइव सिक्स टाइम्स थर्टी, टू नीचे आया, ये जीरो यहाँ आ गया, ये माइनस करने पे 2 आया, ठीक है। 25 फोर टाइम्स होता है 20। तो आप देख रहे हो कि एक घंटे में जो ट्रेन ट्रेवल करेगी वो है 64 किलोमीटर। ट्रेन की स्पीड ज़्यादा है एज कंपेयर टू बस से। ये एक घंटे में 40 किलोमीटर, ये एक घंटे में 64 किलोमीटर। अब हमसे Ratio पूछा है, तो हमसे Ratio क्या पूछा है वो Ratio लिख लेते हैं। तो Ratio हमसे पूछा है कि the distance travelled by them, them एक कॉमन वर्ड दे दिया यहाँ पर, देम। देम का मतलब पहले जिसकी बात हो रही है आपको भी उसी की करनी है, और बाद में जिसकी बात हो रही है तो आपको बाद में भी उसकी बात करनी है, मतलब बाद में करनी है। जिसकी बाद में बात की है उसकी तुम्हें भी बाद में बात करनी है, जिसका पहले बोला है उसका पहले ही बोलना है। ये चीज़ है यहाँ पर, ठीक है। तो ज़्यादातर बच्चे यहाँ पे गलती करते हैं, आप लोग ये गलती नहीं करेंगे, क्लियर है। देखिएगा, then the ratio of the distance travelled by them in one hour. तो एक घंटे का हमने डाटा निकाल लिया है। पहला हमें डाटा दिया था बस का, तो हम बस का देख लेते हैं 40 किलोमीटर, तो हमें Ratio निकालना है बस बाय ट्रेन।
ठीक है, इन वन आवर। तो बस का फिगर वैल्यू आ रहा है 40 और यहाँ पे ट्रेन का डाटा आ रहा है 64। अभी ये सिंप्लीफाई हो सकता है, अभी ये ratio नहीं है, ये फ्रैक्शन है। Ratio तब निकलेगा जब हाईएस्ट कॉमन फैक्टर ऊपर नीचे वन होगा। तो 40 और 64 में कॉमन क्या है, तो देखो 40 का अगर मैं फैक्टर निकालूंगा, रफ में निकाल रहा हूं, तो 2 into two four zero, again two one times two zero, again two five times ten. और ऐसे ही 40 के बाद 64 का वैल्यू निकालूंगा तो 64 का फैक्टर क्या निकलेगा, देखना two three times six, two two times four, two one times two, two six times twelve, two eight times sixteen, two four times eight and two two times four. तो यहाँ पर आप देख रहे हैं 40 के लिए जो फैक्टर्स निकले हैं वो है two into two into two into five, ठीक है। और यहाँ पे 64 के फैक्टर क्या आए, तो 1 2 3 4 5 6, 6 फैक्टर आए हैं 2 के, ठीक है। तो यहाँ पे 6 फैक्टर हैं, मतलब 2 into two into two into two into two into two. Clear है? चलिए बहुत बढ़िया। अब देखिएगा 2 से ये 2, इस 2 से ये वाला 2 और इस 2 से ये वाला 2, तो ऊपर नीचे क्या बचा, कुल मिला के 5 अपॉन एट बचा। Two into two four, four into two is eight, तो ratio आया है फाइव बाय एट, मतलब फाइव इज टू एट का, तो ये ratio निकल आया। क्वेश्चन नंबर टेंथ को करने का तरीका सी ऑप्शन कैसे आंसर आया, मैंने एक प्रॉपर वे में आपको चीजें समझाई हैं। दो मार्क्स में ये सवाल बन सकते हैं। अभी एमसीक्यू है तो हाफ मार्क्स वन मार्क्स में पूछे जाते हैं। क्लियर है? चलिए बोर्ड कर लेते हैं क्लियर। तो क्वेश्चन नंबर टेंथ भी हो गया हमारा यहाँ पर, ये देख लेते हैं। देखिए आंसर भी हमारा सी ऑप्शन पे टिक आ रहा है। तो हमने देखा क्वेश्चन नंबर वन से लेके टेन तक थे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। इसके बाद क्या दिया है, तो इस Video में हम और क्या कवर कर रहे हैं, तो इस तरह के आप देखेंगे आपको क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन तक। In question number eleven to fifteen find the missing number, हमें मिसिंग नंबर पता करना है in each of the proportions. देखो क्या दिया है, तो यहाँ पे हमें दिया है थ्री बाय फाइव, एक ratio दिया है, ठीक है, और फाइव के सामने यहाँ पे लिखा है ट्वेंटी। इसका मतलब ये है कि फाइव में ऐसा क्या मल्टीप्लाई किया कि यहाँ ट्वेंटी आया। Ratio क्या होता है? Ratio होता है जब हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वन होता है। तो थ्री और फाइव में कॉमन क्या है? थ्री और फाइव में वन कॉमन है। अभी इस फाइव को ट्वेंटी बनाया, मतलब इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बनाया है, तो फाइव के साथ पक्का इन्होंने फोर मल्टीप्लाई किया होगा तो ही तो ट्वेंटी आया।
यही फोर, यही एक क्वांटिटी क्योंकि नीचे थी, इसी को अगर हम ऊपर मल्टीप्लाई कर दें तो यहाँ पे 12 आना चाहिए था। और जब 12 बाय ट्वेंटी को सिंप्लीफाई किया होगा तो ही तो ये थ्री बाय फोर आया है। क्लियर है? तो ये Ratio कैसे बना? ये Ratio बना होगा जब एक अननोन क्वांटिटी को ऊपर नीचे मल्टीप्लाई किया होगा। मतलब यहाँ पे भी एक x, यहाँ पे भी x को मल्टीप्लाई किया होगा। ये दोनों सेम वैल्यूज हैं जो ऊपर नीचे मल्टीप्लाई होती हैं। फाइव में मैंने फोर मल्टीप्लाई किया तो ट्वेंटी आया, उसी फोर को मैं थ्री के साथ मल्टीप्लाई कर दूंगा, मेरा आंसर ट्वेल्व आएगा। तो ये आएगा बेसिकली ट्वेल्व बाय ट्वेंटी। तो यहाँ पे जो खाली डब्बा बॉक्स है इसके अंदर ट्वेल्व आना चाहिए था। समझ आ रहा है यहाँ पे ट्वेल्व कैसे आया? क्लियर है? तो क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ का आंसर है ट्वेल्व। क्लियर? उसके बाद यहाँ पे एक हमें वैल्यू नहीं पता बट नीचे एटीन लिखा है और इसकी वैल्यू एक Ratio बना रही है टू बाय नाइन। ये टू बाय नाइन कैसे आया होगा? मतलब जब ऊपर नीचे सिमिलर वैल्यू को कट किया होगा, ठीक है, सिमिलर फैक्टर्स को कट किया होगा और वही हमें Ratio देगा टू इज टू नाइन का। तो नाइन में ऐसा क्या मल्टीप्लाई करूं, वो अननोन क्वांटिटी ऐसी क्या होगी जिससे एटीन बना होगा? तो आप कहेंगे सर इस x की जगह इन्होंने टू मल्टीप्लाई किया होगा, तो नाइन इंटू टू किया होगा तो एटीन आया होगा। इसका मतलब यही वैल्यू मुझे ऊपर भी मल्टीप्लाई में डालनी पड़ेगी। तो टू इंटू टू फोर, मतलब यहाँ पे खाली बॉक्स में फोर आना चाहिए था। समझ आ रही है? क्वेश्चन नंबर इलेवन और ट्वेल्व एकदम सेम था, कोई यहाँ पर कमी नहीं थी। क्लियर? चलो अब देखिएगा, ये कर देते हैं क्लियर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखना, एट बाय समथिंग कुछ तो है जो हमें वैल्यू दे रहा है three point two by four, three point two by four. आप लोगों ने डेसिमल चैप्टर पढ़ा है, उसमें आप लोगों को ये पता है कि डेसिमल रिमूव करने के लिए डेसिमल के बाद कितने डिजिट हैं, तो डेसिमल के बाद एक डिजिट है, वही डिजिट अगर रिमूव करूंगा, डेसिमल रिमूव करूंगा क्योंकि एक डिजिट है तो नीचे इंटू टेन आ जाएगा और ये वाला Ratio, ये वाला फ्रैक्शन जो बन जाएगा ये बन जाएगा thirty two by four into ten. ये डेसिमल रिमूव करने के लिए मैंने आपको बताया, ठीक है। तो डेसिमल जब भी रिमूव करते हैं तो डेसिमल के बाद कितने डिजिट हैं, एक डिजिट है, इसलिए इंटू टेन हुआ। दो डिजिट होते तो यहाँ पे इंटू हंड्रेड होता, तीन डिजिट होते तो नीचे थाउजेंड आता। तो डेसिमल रिमूव किया। अब देखो, अब ये कितना आसान हो गया। तो ये कह रहा है एट में ऐसा क्या मल्टीप्लाई करूं कि थर्टी टू आएगा, तो एट में ऐसा क्या मल्टीप्लाई करूं कि थर्टी टू आएगा। चलिए तो देखिएगा, एट फोर टाइम्स होता है थर्टी टू, तो एट फोर टाइम्स होता है थर्टी टू। नीचे क्या ऐसा लिखा होगा कि यहाँ पे फोर्टी बना, तो यहाँ पे कॉमन सी बात है ये वाला फोर जो ऊपर डाला है वो नीचे भी होगा और एक टेन भी होना चाहिए, तो कुल मिला के एट बाय फोर्टी होगा, मतलब एट बाय टेन होगा, है ना। तो eight by ten is equals to thirty two by four, ये ऐसा बोलना चाह रहा है, ठीक है, क्योंकि कॉमन फैक्टर ऊपर नीचे कट हो जाएगा तो एट बचेगा, एट बाय टेन होना चाहिए, यहाँ पे नीचे टेन आना चाहिए। Eight by ten thirty two by four के बराबर होता है, इक्विवेलेंट फ्रैक्शन आप लोगों ने पढ़ा है, ठीक है, तो वो ही यहाँ पे हम डाल रहे हैं। क्लियर है? आगे देखिएगा यहाँ पे, तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन अब हम सॉल्व कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में ये कह रहा है कि कुछ न्यूमरेटर में है, डिनोमिनेटर में 45 लिखा है, ये इक्वल है 16 बाय सिक्सटीन बाय फोर्टी के, अच्छा, और फिर ये इक्वल है 24 बाय समथिंग के। अब ये इक्विवेलेंट फ्रैक्शन दिया है, तो ऐसी क्या वैल्यूज डालूं कि यहां पर कुछ मल्टीप्लाई करने पे किसी वैल्यू के साथ, मतलब बेसिकली यहाँ पे कोई Ratio होगा, मैं कहता हूँ x बाय वाई कोई Ratio होगा, कि नहीं दो चीजों का मल्टीप्लिकेशन 45 होगा, उसमें जब कुछ और मल्टीप्लाई करूंगा तो 40 आएगा, ऐसे ही जब x में कुछ मल्टीप्लाई करूंगा तो 16 आएगा, जब उसी x में कुछ मल्टीप्लाई करूंगा तो 24 आएगा। तो आप देखेंगे 16 बनता है 4 इंटू फोर से और 40 बना है 4 इंटू टेन से। यहाँ पे एक काम करते हैं, हम ब्लू पेन का यूज करते हैं और आपको समझाने के लिए यहाँ पे मैं दोबारा समझाता हूँ। ये 16 बना होगा 4 इंटू फोर से और ये 40 बना होगा 4 इंटू टेन से, ऐसे ही बना होगा, ठीक है। अभी देखो ऊपर नीचे कॉमन दिख रहा है 4 एंड 4, बट 4 एंड 10 में भी मुझे कॉमन दिख रहा है, तो ये मैं 4 को बना देता हूँ 2 इंटू टू और इस 10 को मैं बना देता हूँ 2 इंटू फाइव। अब देखो 16 बना होगा 4 इंटू फोर से 16, 4 इंटू टेन से 40। ऊपर नीचे अगर मैं सिंप्लीफाई करूं तो कॉमन फैक्टर मुझे दिख रहा है 4 एंड 2, 4 एंड 2, तो यहाँ पे एक Ratio आ रहा है, वो Ratio आ रहा है टू बाय फाइव, ठीक है। अब 5 में ऐसा क्या मल्टीप्लाई किया कि 45 आया, तो आप कहेंगे सर 5 में आपने 9 का मल्टीप्लीकेशन किया होगा, ठीक है। अगर 5 में मैंने 9 का मल्टीप्लीकेशन किया होगा तो वही 9 मुझे 2 के साथ भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो 2 इंटू नाइन होता है 18 और 5 इंटू नाइन होता है 45, ठीक है। 2 में ऐसा क्या मल्टीप्लाई किया होगा कि 24 बना है, तो यहाँ पे देखो ये 24 लिखा था, तो 2 में ऐसा क्या मल्टीप्लाई किया होगा, 2 में ऐसा क्या मल्टीप्लाई किया होगा कि वहां पे तुम्हारा ये 24 आया, तो आप कहेंगे सर 2 में 12 का मल्टीप्लीकेशन किया होगा, ठीक है। तो अगर 2 में 12 का मल्टीप्लिकेशन किया तो 24 आया, तो 5 में भी आपको 12 का मल्टीप्लिकेशन करना पड़ेगा।
समझ आ रही है? ये कॉमन ratio मैंने निकाल लिया। ऐसा क्या कॉमन है 16 और 40 में जो इसमें भी है इसमें भी है? आप देखेंगे 16 बाय 40 को जब मैंने सिंप्लीफाई किया तो मुझे एक ratio मिला है 2 बाय फाइव, और हम वही तो चैप्टर पढ़ रहे हैं ratio and proportion, तो हमने बेसिकली एक ratio निकाला 2 बाय फाइव। अब इसका इक्विवेलेंट बनाना है, तो इसका इक्विवेलेंट बनाने के लिए यहाँ पे 2 इंटू ट्वेल्व, यहाँ पे 24 ऑलरेडी दिया था, तो ये 24 जो ऑलरेडी दिया था ये रेड पेन से मैंने लिखा है और ब्लू पेन से मैंने वो लिखा है जो मैंने फाइंड किया है, ठीक है। तो यहाँ पे 16 बाय 40 को जब सिंप्लीफाई किया तो 2 बाय फाइव आया, 2 में 5 में 9 मल्टीप्लाई किया होगा तो 45 आया है, तो वही 9 में 2 में मल्टीप्लाई कर दूंगा, ये ratio आ जाएगा। तो इस खाली जगह पे एक तो 18 आना चाहिए था ऊपर, ठीक है, और यहाँ पे नीचे क्या आना चाहिए था, तो नीचे आना चाहिए था आपका 5 इंटू ट्वेल्व मतलब 60, ठीक है। तो 24 कैसे बना होगा, 24 बेसिकली बना है 12 इंटू टू से, तो इसी 2 में जब 12 का मल्टीप्लीकेशन किया तो 24 आया। इस 5 के साथ भी मुझे 12 मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तो नीचे 60 आएगा। ये पूरी 60 वैल्यू नहीं दी थी इसलिए मैंने 60 लिखा। तो 18 और 60 यहाँ पे दो आंसर आएंगे, ऊपर न्यूमरेटर में 18, नीचे डिनोमिनेटर में 60, ठीक है। तो ये बोर्ड क्लियर करके मैं ऐसा लिख देता हूँ कि न्यूमरेटर में 18 आएगा और डिनोमिनेटर में यहाँ पर तुम्हारा 60 आएगा। क्लियर है? तो इस प्रकार से आपने क्वेश्चन नंबर 14 तक देख लिया, ठीक है। चलो ये बोर्ड कर देते हैं क्लियर। अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन, वो है क्वेश्चन नंबर 15, 15। क्वेश्चन नंबर 15 में ये कह रहा है आपके सामने चार फ्रैक्शन लिखे हैं, क्या क्या लिखे हैं, दिमाग लगाएंगे, चलो जल्दी से। 16 बाय 36 ये इक्वल दिया है किसके, न्यूमरेटर में वैल्यू नहीं दी है, डिनोमिनेटर में 63 लिखा है। फिर ये इक्वल दिया है 36 बाय, ये खाली जगह छोड़ दी। फिर ये इक्वल दिया है, ऊपर का न्यूमरेटर खाली छोड़ दिया, नीचे डिनोमिनेटर में 17 लिखा है, 117 लिखा है, ये लो 117 लिखा है, ठीक है। अभी क्या करना है, तो जो तुम्हें कंप्लीट फ्रैक्शन दिया है उससे पहले ratio निकालो। Ratio निकालने के लिए तुम्हें इसको सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। सिंप्लीफाई करने के लिए तुम्हें कॉमन फैक्टर ऊपर नीचे कट करने पड़ेंगे। तो 16 बना होगा, देखो मैं ब्लू पेन से लिख देता हूं, 16 बना होगा 2 into two into two into two से, 2 into two four, four into two eight, eight into two is sixteen. 36 कैसे बना होगा, तो 36 बना होगा 2 इंटू टू, ठीक है, मल्टीप्लाइड विथ, देखो 36 के फैक्टर निकालने पहले तो, तो 2 1 times 2, 2 8 times 16, 2 9 times 18 and 3 into 3 से।
तो two into two into three into three, इससे थर्टी सिक्स बना होगा। अब मुझे वो Ratio ढूंढना है, तो सबसे पहले Ratio ये कहता है कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वन होना चाहिए, ऊपर नीचे हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वन होना चाहिए। इसमें तो कॉमन मुझे टू और टू, फिर एक टू, एक टू और दिख रहा है, दिख रहा है। तो यहाँ पे जो Ratio निकल के आया वो आया फोर बाय नाइन का। अब देखो फोर में ऐसा क्या मल्टीप्लाई किया कि सिक्सटीन आया, तो फोर में फोर मल्टीप्लाई किया, नाइन में फोर मल्टीप्लाई करूंगा तो थर्टी सिक्स आएगा, ठीक है। अब नाइन में ऐसा क्या मल्टीप्लाई करूं कि सिक्सटी थ्री आएगा, तो नाइन में ऐसा क्या मल्टीप्लाई करूं कि सिक्सटी थ्री आएगा, तो आप कहेंगे सर एक काम करिए नाइन के साथ सेवन का मल्टीप्लीकेशन कर दीजिए, तो वही सेवन मुझे फोर के साथ भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो four into seven is twenty eight, तो यहाँ पे बेसिकली ट्वेंटी एट आएगा, ठीक है। आगे देखना, Ratio था फोर बाय नाइन का, ये Ratio था। अब इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बनाना है, फोर में ऐसा क्या मल्टीप्लाई करूं कि थर्टी सिक्स आए, तो आप कहेंगे सर फोर में नाइन मल्टीप्लाई कर दो, तो जो वैल्यू आपने ऊपर डाली है वही सेम वैल्यू मैं नीचे डालूंगा, तो नाइन इंटू नाइन आ जाएगा, ये आ जाएगा एट्टी वन, यहाँ पे आएगा एट्टी वन, समझ आ रही है। फिर यहाँ पे ध्यान देना, अब क्या नाइन में ऐसा क्या मल्टीप्लाई करूं कि एक सौ सत्रह आए, नाइन में ऐसा क्या मल्टीप्लाई करूं कि एक सौ सत्रह आए, तो एक सौ सत्रह के फैक्टर्स निकालने पड़ेंगे, ठीक है। एक सौ सत्रह जब नाइन से डिवाइड होगा तो नाइन वन टाइम्स होता है नाइन, ठीक है, twenty seven, nine three times twenty seven, तो जब मैं थर्टीन से मल्टीप्लाई करता हूं नाइन को तो एक सौ सत्रह आता है। इसका मतलब नाइन में अगर थर्टीन का मल्टीप्लिकेशन किया है तो फोर में भी थर्टीन मल्टीप्लाई करना होगा, और फोर में अगर थर्टीन मल्टीप्लाई करूंगा तो ये वैल्यू आएगी फिफ्टी टू। क्लियर है? तो यहां पे देख रहे हैं आप, मैंने तीनों फिलिंग इन द ब्लैंक्स भर दिए, twenty eight, eighty one, fifty two, बस यही इसका आंसर है। तो यहाँ पे तीन आंसर आएंगे, ऊपर एक जगह ट्वेंटी एट आएगा, नीचे एक जगह एट्टी वन आएगा और ऊपर एक जगह फिफ्टी टू आएगा। इसको कॉपी कर लो, ठीक है। तो ये वाला जो तुम्हारा फ्रैक्शन दिया, ये दिया sixty eight, twenty eight by sixty three, ये दिया थर्टी सिक्स बाई एट्टी वन और ये दिया फिफ्टी टू बाई एक सौ सत्रह। ये तीन आपके फ्रैक्शंस बनेंगे। तो कब फ्रैक्शन बोलना है, कब Ratio बोलना है, कैसे निकालना है, वो चीजें आपने क्वेश्चन नंबर इलेवन से लेके फिफ्टीन तक सॉल्व कर दी। क्लियर है? चलिए बोर्ड कर लेते हैं यहाँ पे क्लियर। तो पंद्रह क्वेश्चन हमने कर दिए हैं यहाँ तक सॉल्व, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन तक। तो वन से फिफ्टीन तक टोटल हो गया सॉल्व। आगे अब क्या है इस Video में, तो ट्रू एंड फॉल्स, और क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन से लेके थर्टी फोर तक ट्रू एंड फॉल्स है। चलिए देखते हैं सिक्सटीन से थर्टी फोर तक ट्रू एंड फॉल्स को सॉल्व करते हैं। देखिएगा थ्री बाय एट एक Ratio दिया है, ठीक है, ना इधर कुछ कॉमन है ना इधर कुछ कॉमन है। कॉमन क्या है, इसमें वन है, इसमें वन है, तो ये एक Ratio है। अब क्या एट में मैं ऐसा कुछ मल्टीप्लाई कर सकता हूं कि मेरा डिनोमिनेटर फोर्टी आ जाए? तो आप कहेंगे हाँ सर फाइव डाल दीजिए। अगर मैंने नीचे फाइव डाल दिया तो क्या वो ही फाइव जब ऊपर डालूंगा तो फिफ्टीन आ रहा है? तो आप कहेंगे यस आ रहा है। तो यहां पे हम कहेंगे ये स्टेटमेंट ट्रू है। कैसे सॉल्व कर रहा हूं, एक एक चीजें बोल बोल के चीजों को समझना, मैं हर चीज समझाता जा रहा हूं साथ साथ। ये स्टेटमेंट ट्रू क्यों है? क्योंकि ये Ratio दिया था, इस Ratio में एक अननोन क्वांटिटी जो उन्होंने कट की थी वो मैंने डाली, तो मैंने देखा yes L H S R H S के बराबर आ गया, इसलिए मैंने बोला क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का आंसर ट्रू है। चलो बोर्ड कर लें क्लियर। तो ये आपका स्टेटमेंट जो है ये ट्रू स्टेटमेंट है। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की तरफ। सेवनटीन क्वेश्चन क्या कह रहा है? तो ये कह रहा है कि Ratio तुम्हें दिया है फोर बाय सेवन, ठीक है, और ये Ratio है क्यों? क्योंकि फोर और सेवन में कुछ भी कॉमन नहीं है, ठीक है। अब क्या मैं फोर में ऐसा कुछ मल्टीप्लाई कर सकता हूं कि ऊपर आंसर ट्वेंटी आए? तो आप कहेंगे यस, फोर में फाइव मल्टीप्लाई कर दो। अब जो क्वांटिटी आपने ऊपर डाली है वही सेम क्वांटिटी नीचे डालनी पड़ेगी। जब मैं सेवन में फाइव का मल्टीप्लीकेशन करूंगा तो यहाँ पे थर्टी फाइव आ रहा है, तो यस ट्वेंटी बाय थर्टी फाइव आ रहा है, तो ये स्टेटमेंट भी ट्रू है। क्लियर है? तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन भी ट्रू है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन भी ट्रू है। तो कैसे चीजें सॉल्व करनी है, कैसे समझना है, वो अपन समझ रहे हैं। ज़ीरो पॉइंट टू अपॉन फाइव, देखो ज़ीरो पॉइंट टू अपॉन फाइव, ठीक है, और यहां पर इन्होंने बोला है is equals to two by zero point five, तो क्या ये इक्वल है L H S R H S? तो आपने यहाँ पे डेसिमल पढ़ा है, डेसिमल में आपने ये पढ़ा है कि जब भी ऊपर से डेसिमल को रिमूव करना है तो डेसिमल के बाद कितने डिजिट है, जितने भी डिजिट है उतने जीरोस नीचे लग जाएंगे, यही पढ़ा है। तो यहाँ पे देखो इस डेसिमल को रिमूव करेंगे तो ये आ जाएगा नीचे 50 और ये बन जाएगा तुम्हारा टू बाय फिफ्टी। लेकिन जब मैं नीचे का डेसिमल रिमूव करूंगा तो ये जीरो चला जाएगा ऊपर। जब नीचे से डेसिमल हटाऊंगा ऊपर जीरो जाएगा, जब ऊपर से डेसिमल हटाऊंगा नीचे जीरो जाएगा। कितने जीरो जाएंगे वो डिपेंड करता है कि डेसिमल के बाद डिजिट कितने हैं। तो देखो क्या टू बाय फिफ्टी ट्वेंटी बाय फिफ्टी के बराबर है? तो नो। वाई नो? क्योंकि भैया यहां न्यूमरेटर की वैल्यू टू है, यहां पे न्यूमरेटर की वैल्यू ट्वेंटी है, ये गलत है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट हमारा फॉल्स है।
क्लियर है? तो इस प्रकार से हमने क्वेश्चन नंबर कहां तक कर लिया, हमने क्वेश्चन नंबर 18 तक सॉल्व कर लिया। क्वेश्चन नंबर 19 देखना, 19 में क्या है, तो three by thirty three, three by thirty three क्या इक्वल है thirty three by triple three के। तो भाई यहां पे अब चीजें समझना, थ्री बाय थर्टी थ्री ऊपर नीचे कॉमन था थ्री इंटू वन और नीचे था थ्री इंटू इलेवन, तो हमने थ्री से थ्री काट दिया था, ये ratio आया था वन बाय इलेवन। जब थर्टी थ्री यहां देखूंगा तो ये हो जाएगा आपका थ्री इंटू इलेवन, और जब यहां देखूंगा तो यहां पे थ्री का एक फैक्टर तो आ रहा है और ये आ रहा है थ्री वन हंड्रेड एंड इलेवन, थ्री से थ्री कटा तो यहाँ पे ratio मुझे मिल रहा है eleven by one hundred and eleven, जो कि वन बाय वन हंड्रेड इलेवन और वन बाय इलेवन दोनों अलग अलग चीजें हैं, दोनों अलग अलग हैं, सॉल्व और नहीं हो पा रहा, तो मैं कहूंगा ये स्टेटमेंट भी हमारा फॉल्स है। L H S is not equal to R H S. Common fraction जब मैं निकाल रहा हूं, कॉमन ratio मतलब ratio जब मैं निकाल रहा हूं तो दोनों का ratio सेम नहीं आ रहा दोनों साइड पे, जबकि आना चाहिए। क्लियर है? मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या कह रहा है, ये कह रहा है फिफ्टीन मीटर बाय फोर्टी मीटर क्या बराबर है किसके, thirty five metre by sixty five metre के। अब आप एक चीज देखिएगा, इधर भी मीटर मीटर है, इधर भी मीटर मीटर है, यूनिट सेम है, ठीक है। फिफ्टीन और फोर्टी को जब मैं सॉल्व करूंगा तो ये आ जाएगा five three times fifteen, five eight times forty, ratio आया है थ्री बाय एट का। यहां पे सॉल्व करूंगा तो five seven times thirty five, five one times और फाइव थ्री टाइम्स फिफ्टीन, यहां पे ratio आ रहा है सेवन बाय थर्टीन का, ये गलत है, तो यहां पे ये स्टेटमेंट हमारा फॉल्स है। चलिए बोर्ड कर देते हैं क्लियर। तो यहां तक फाइनली हमने समझा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी तक। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखना, ट्वेंटी सेवन सेंटीमीटर स्क्वायर, ये देखो सेंटीमीटर का जो टू लिखा है बेसिकली ये लिखा है ट्वेंटी सेवन सेंटीमीटर स्क्वायर, ये एरिया दिया है, तो ये एक्चुअली पावर में, ये टू जो है सेंटीमीटर की पावर में, हल्का सा यहाँ पे मिसप्रिंट के कारण ऐसा दिख रहा है आपको, कोई दिक्कत नहीं। चलो twenty seven centimetre square upon fifty seven centimetre square, ये यूनिट दिया है, इज इक्वल्स टू हमसे बोला है eighteen centimetre by thirty eight centimetre, eighteen centimetre by 38 सेंटीमीटर, ठीक है। अब देखो यहाँ पे भी ऊपर नीचे सेंटीमीटर सेंटीमीटर, यहाँ पे भी सेंटीमीटर सेंटीमीटर, बट ये एरिया है, ये लेंथ है, तो एरिया और लेंथ कभी आपस में कंपेयर नहीं कर सकते, ठीक है। अगर आप Ratio देखते हैं तो इस केस में centimetre by centimetre square cut जाएगा और यहाँ सेंटीमीटर बाय सेंटीमीटर कट रहा है, तो एक Ratio निकल के आ रहा है, वो आ रहा है 27 बाय 57, ठीक है। और दोनों 3 से कट रहे हैं, तो 3 9 टाइम्स 3 1 टाइम्स 3, 3 9 टाइम्स 27, तो ये 9 बाय 19 का Ratio आ रहा है। 18 बाय 38 को अगर मैं देखता हूं तो 18 बाय 38 को अगर मैं देखता हूं तो 2 9 टाइम्स 18, 2 1 टाइम्स 2, 2 9 टाइम्स 18। तो देखो यहाँ पे 9 बाय 19, 9 बाय 19 आ रहा है, तो इस केस में मैं कहूंगा जब सॉल्व करूंगा तब इनका न्यूमेरिकल वैल्यू सेम आ रहा है, बट एरिया का कंपैरिजन लेंथ से नहीं हो सकता, ठीक है। Area is not equals to length, हाँ, लेकिन सॉल्व करने पे इनकी वैल्यू सेम आ रही है दोनों साइड पे, दोनों साइड पे Ratio सेम आ रहा है, तो Ratio सेम हो सकता है, इसलिए हम बोल रहे हैं ये स्टेटमेंट ट्रू है, ठीक है। तो किस कारण मैं स्टेटमेंट को ट्रू बोल रहा हूं वो तुम्हें समझना पड़ेगा। मैं यूनिट्स देख के नहीं बोल रहा, मैं इनको सॉल्व करने के बाद बोल रहा हूं, क्योंकि ऊपर यूनिट यूनिट कट जाती है, तो अगर यूनिट हटा दे न्यूमेरिकल वैल्यू दोनों तरफ जो है 9 बाय 19 आ रही थी, ठीक है। आगे देखिएगा, 5 kg is to 7.5 kg, तो 5 अपॉन 7.5 क्या इक्वल है किसके, 7.50 अपॉन 5 के, ऐसा इन्होंने पूछा है। तो यहाँ पे देखिएगा अगर आप डेसिमल रिमूव करेंगे तो ये ऊपर जीरो चला जाएगा, तो ये हो गया तुम्हारा डेसिमल रिमूव, ठीक है। और यहाँ से डेसिमल रिमूव करेंगे तो ये हो जाएगा 750 अपॉन 500, ठीक है। सॉल्व करने पे Ratio सेम नहीं आएगा, एक बार सॉल्व करके देख लेते हैं आ रहा है क्या। 5 1 times 5 0, 5 2 time, sorry 5 1 times 5, 5 5 times 25, 5 2 times 10, 5 3 times 15, तो Ratio आ रहा है 2 बाई 3। यहाँ पे 0 से 0 कट जाएगा, ठीक है। 5 3 टाइम्स, ठीक है, मतलब सॉरी यहाँ पे 5 15 टाइम्स, फिर 3 आएगा, 50 काटेंगे तो यहाँ पे 2 आएगा, तो ये Ratio आ रहा है 2 by 3 which is not equal to 3 by 2, तो ये गलत है, तो ये स्टेटमेंट भी तुम्हारा फॉल्स है, ये स्टेटमेंट फॉल्स है। क्लियर है? तो यहाँ पे यूनिट, एक तो यूनिट को अगर आप ऊपर नीचे कटिंग कर देते हैं तो कुल मिला के जो Ratio निकल के दोनों तरफ आ रहा है वो गलत आ रहा है, ठीक है। तो इसलिए हमने कहा पहला 16 वाला जो था वो ट्रू था, 17 वाला ट्रू था, 18 फॉल्स था, 19 फॉल्स था, 20 फॉल्स था, 21 ट्रू था, 22 फॉल्स था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 23 की तरफ, बोर्ड कर लेते हैं clear. Next question, question number 23 क्या बोल रहा है, 20 gram is to 100 gram, तो 20 ग्राम अपॉन 100, देखो जी जी ऊपर नीचे तो कट गया, इज इक्वल्स टू 1 मीटर में होते हैं 100 सेंटीमीटर, तो 100 सेंटीमीटर बाय 500 सेंटीमीटर, तो ये सेंटीमीटर से सेंटीमीटर यूनिट कट गया। सर यहाँ तो 1 मीटर दिया था, आपने 100 क्यों लिखा? मैंने यूनिट चेंज किया भाई, मैंने मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट किया तो यूनिट तो हट गए। अब देखो इस जीरो से ये जीरो गया, इस टू से ये टेन गया फाइव टाइम्स, तो वन बाय फाइव, यहाँ से दो जीरो, यहाँ से दो जीरो गए तो वन बाय फाइव। ये स्टेटमेंट ट्रू है, क्लियर है? तो स्टेटमेंट ट्रू क्यों है? क्योंकि दोनों तरफ एल एच एस और आर एच एस में जो ratio आ रहा है वो ratio हमारा यहाँ पर वन बाय फाइव का आ रहा है, ठीक है। 12 आवर्स टू 30 आवर्स, तो देखो 12 hours by 30 hours is equals to 8 kilometre by 20 kilometre. ये Proportion का क्वेश्चन है बेसिकली, ये जब अलग अलग यूनिट्स दिए रहते हैं दोनों तरफ पे तो ये Proportion है, ठीक है। अब देखना 12 बाय थर्टी को जब मैं सॉल्व करूंगा तो ये आएगा 2 15 टाइम्स एंड 2 6 टाइम्स, ठीक है। यहाँ पे आएगा 2 4 टाइम्स एंड 2 10 टाइम्स। अब देखो 6 बाय फिफ्टीन को अगर मैं सॉल्व करता हूं तो 3 2 टाइम्स 3 5 टाइम्स। इधर सॉल्व करूंगा 4 बाय टेन को तो ये आएगा 2 2 टाइम्स 2 5 टाइम्स। तो देखो 2 बाय फाइव 2 बाय फाइव, मैं कहूंगा ये स्टेटमेंट जो है ये ट्रू स्टेटमेंट है। समझ आ रही है बात? ऊपर नीचे सिंप्लीफाई करना है तो हम सॉल्यूशन देते जा रहे हैं एक एक चीजों को समझाते हुए। तो यहाँ पे फाइनली हमने क्वेश्चन नंबर 24 तक सॉल्व कर लिया। क्वेश्चन नंबर 25 क्या कह रहा है? The ratio of 10 KG to 100 KG, 10 KG का ratio 100 केजी के साथ, तो केजी से केजी कट गया, जीरो से जीरो कट गया, तो ये ratio बनेगा वन बाय टेन। और इधर आप देखेंगे ये आपको दिया है वन बाय टेन, मतलब वन इज टू टेन, तो ये स्टेटमेंट ट्रू है। मूव करिए क्वेश्चन नंबर 26 की तरफ। द ratio of 150 centimetre, तो यहाँ पे ये चीजें देखना, 150 सेंटीमीटर का मतलब है 150 सेंटीमीटर अपॉन ratio बोला है 2, 2 के बाद जो लिखा है वो हमेशा डिनोमिनेटर में आएगा 1 मीटर, तो 1 मीटर होता है 100 सेंटीमीटर के बराबर। सेंटीमीटर से सेंटीमीटर कटा, जीरो से जीरो कटा, 3 5 टाइम्स 15, 3 2 टाइम्स 10, तो ये आएगा हमारा ratio फाइव बाय टू। हमें दिया है टेन बाय फिफ्टीन। कैसे सर? ये टेन बाय फिफ्टीन थोड़ी लिखा है, लिखा है आप देखो one is to one point five लिखा है, तो one is to one point five का मतलब क्या है?
अगर डेसिमल रिमूव करोगे तो ये 15 बन जाएगा, ऊपर एक जीरो चला जाएगा, ठीक है। अब 2 से काटेंगे तो यहाँ पे सॉरी फाइव से काटिए तो ये आ जाएगा five two times ten, five three times fifteen. यहाँ पे Ratio आ रहा है टू बाय थ्री, यहाँ पे Ratio आ रहा है फाइव बाय टू, गलत आ रहा है, ठीक है। तो मैं कहूँगा ये स्टेटमेंट जो है ये आपका फॉल्स स्टेटमेंट है, ठीक है, गलत स्टेटमेंट है, सॉल्व करने पे Ratio नहीं आ रहा। चलिए 25 kg is to 20 gram. अब देखो 25 kg is to 20 gram, unit same होने चाहिए। क्या तुम केजी को ग्राम में बदल सकते हो? तो यस, हम बदल सकते हैं। एक केजी में, ये पता होने चाहिए सारे स्केल, वन केजी में वन थाउजेंड ग्राम होते हैं, तो एक किलो में अगर एक हजार ग्राम होते हैं, इसका मतलब 25 किलो में, क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं 25 किलो में, 25 किलोग्राम में 25 इंटू थाउजेंड ग्राम्स होंगे, और ये वैल्यू हमारी आ जाएगी two five triple zero gram. Clear है? तो अब हम Ratio निकाल सकते हैं। देखना 25 kg can be written as 25,000 gram upon, ठीक है, 20 ग्राम। तो ये आ गया 20 ग्राम, ऊपर नीचे जी से जी कट जाएगा, जीरो से जीरो कट जाएगा, तो ये 2 से ये 2500 कटेगा, तो 2 1 टाइम्स 2, 2 2 टाइम्स 4, 2 5 टाइम्स 10 और 0, तो ये वैल्यू आ रही है 1250 बाय एक, ठीक है। अब दूसरे साइड पे क्या दिया है, तो दूसरे साइड पे दिया मुझे 50 kg is to 40 gram, ठीक है। देखना इसको भी, 50 kg is to 40 gram, तो 50 kg का मतलब दिया है 50 इंटू थाउजेंड ग्राम। हमेशा Ratio निकालने के लिए यूनिट सेम होनी चाहिए, तो हमने 50 kg को ग्राम में चेंज किया, 40 ग्राम ऑलरेडी नीचे दिया था तो ये 40 ग्राम, और इस जी से ये जी कट जाएगा, ये जीरो से एक जीरो कट गया, इस 4 से ये 50 कटेगा, तो ये कैसे कटेगा देखना, 2 2 टाइम्स 4, 2 2 टाइम्स 4, 2 5 टाइम्स 10, ठीक है। इस 2 से ये 100 कटेगा, 2 5 टाइम्स 10 और 0 50, तो यहाँ पे ये आ गया 25 इंटू फिफ्टी ग्राम, और जब मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो 5 इंटू फाइव होता है 25, 5 2 पर कैरी, 5 इंटू टू is 10, 11 12, ये आएगा 1250 ग्राम, और ये भी 1250 आ रहा है, तो ग्राम से ग्राम कट गया था, एक्चुअली यूनिट तो कट जाएगी, ठीक है। तो 1250 वहां भी आ रहा है, 1250 यहां भी आ रहा है, ये स्टेटमेंट ट्रू है। तो ये जो क्वेश्चन नंबर 27 दिया है ये स्टेटमेंट ट्रू है, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया, तो यहां तक आप ट्रू एंड फॉल्स देखते हुए आ गए हैं, ठीक है। ये हम इस साइड को कर देते हैं क्लियर।
आगे नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे क्या बोला है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन रीड करिए तब तक। नेक्स्ट क्वेश्चन ये बोल रहा है question number 28, the ratio of 1 hour to 1 day, एक घंटे का कंपैरिजन इन्होंने एक दिन से किया है। पहले तो यूनिट सेम करनी पड़ेगी, ठीक है, उसी के बाद आप जवाब निकाल पाओगे। तो एक घंटे में देखो, एक घंटे का एक दिन से क्या ताल्लुक बनता है, तो यहाँ पे एक घंटा तो ऐसे ही ऐसे ही छोड़ देते हैं, और वन डे का मतलब, वन डे का मतलब 24 घंटे होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम कहेंगे चौबीस, ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं एक दिन के अंदर, एक दिन में 24 घंटे। आवर से our cut गया, ratio आ रहा है one is to twenty four का। क्या बोला है इन्होंने, the ratio 1 hour to 1 day is one is to one, एकदम फॉल्स स्टेटमेंट है, ठीक है, ये गलत है, वन इज टू ट्वेंटी फोर आना चाहिए, ठीक है। The ratio four is to sixteen is in its lowest form, ratio four is to sixteen ये अपने लोएस्ट फॉर्म में है क्या, तो फोर बाय सिक्सटीन देखो आप, फोर तो फोर है बट सिक्सटीन बना है फोर इंटू फोर से, तो फोर से फोर कट जाएगा, ये ratio आएगा वन बाय फोर, तो फोर बाय सिक्सटीन अपने लोएस्ट फॉर्म में बन जाएगा वन बाय फोर, तो ये अभी लोएस्ट फॉर्म में नहीं है, इन्होंने कहा है ये लोएस्ट फॉर्म में है, तो ये फॉल्स स्टेटमेंट है। समझ आ रही है क्यों फॉल्स मैंने बोला? चलिए बहुत बढ़िया, तो यहां तक आप पहुंच गए क्वेश्चन नंबर 29 तक। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30। तो क्वेश्चन नंबर 30 क्या कह रहा है, the ratio five is to four is different from the ratio four is to five. जो ratio है फाइव बाय फोर ये एकदम अलग है फोर बाय फाइव से, तो यस ये दोनों अलग चीजें हैं, ये ratio अलग है, ये ratio अलग है। इसकी न्यूमरेटर की वैल्यू 5 है, इसके न्यूमरेटर की वैल्यू 4 है, इसके डिनोमिनेटर की वैल्यू 4 है, इसके डिनोमिनेटर की वैल्यू 5 है, ठीक है। इसको अगर मैं देखूंगा तो यहां पे अगर मैं ऐसा मान लूं कि मैंने एक केक के 4 टुकड़े किए हैं, तो यहां पे नंबर ऑफ पार्ट्स एक केक के 4 हो रहे हैं, यहां पे नंबर ऑफ पार्ट्स एक केक के 5 हो रहे हैं, ठीक है। तो एक और पार्ट को ही आपने कर दिया, तो यहाँ पे 5 पार्ट्स दिखाएं, ये एकदम अलग है, ये एकदम अलग है। क्लियर है? चलिए बोर्ड कर लेते हैं क्लियर। तो ये स्टेटमेंट फॉल्स है, लास्ट स्टेटमेंट फॉल्स है। आपको ये चीजें समझ आ रही हैं? चलिए बहुत बढ़िया। अगर ये अच्छे से आ गया तो कमेंट बॉक्स में जल्दी से बताइए, ठीक है, कि समझ आ गया। ओके चलो क्वेश्चन नंबर 30 तक आपने सॉल्व कर लिया, फाइनली कॉपी कर लीजिए, एक एक चीजों को आपने समझा। मूव करते हैं आगे, आगे क्या है तो बोर्ड करके clear. Question number 31 true and false चल रहा है 34 तक, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 31 में देखिएगा, a ratio will always be more than 1। कोई भी ratio हमेशा ज्यादा होता है वन से वैल्यू, तो ये डिपेंड करता है, ठीक है। The ratio will always be more than one, हमेशा ज्यादा नहीं होता, कम भी हो सकता है। ये डिपेंड करता है जब न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर को ध्यान से आप समझेंगे। अगर न्यूमरेटर की वैल्यू डिनोमिनेटर से छोटी है तो वैल्यू हमेशा लेस देन आती है वन से, और अगर न्यूमरेटर की वैल्यू बड़ी है डिनोमिनेटर से तो वन से वैल्यू हमेशा बड़ी होती है, मोर। ये इस केस में होता है। यहाँ पे बोला है the ratio will always be more than one, तो ये गलत है, ये फॉल्स स्टेटमेंट है, ठीक है। यहाँ पे देखिएगा, a ratio can be equal to one, कोई भी ratio इक्वल हो सकता है वन के, तो यस ये स्टेटमेंट ट्रू है। One is to one, one होता है, ठीक है। If A, if B is to A, देखो if B is to A is equals to C is to D, then A B C D are in proportion. Yes, ये ट्रू स्टेटमेंट है। इनको एक्सट्रीम्स बोलते हैं, बी और डी को एक्सट्रीम्स बोलते हैं, इनको मीन्स बोलते हैं। तो यही Proportion में आपको पढ़ाया गया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 34 देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 34 में ये क्या बोल रहा है, तो क्वेश्चन नंबर 34 में ये बोल रहा है the two terms of a ratio can be in two different units. देखो यहाँ पे ये बोल रहा है कि जब भी कोई दो टर्म्स लूंगा ratio में तो उनके यूनिट्स डिफरेंट हो सकते हैं। फॉल्स स्टेटमेंट है। यूनिट्स हमेशा सेम होने चाहिए, metre metre, centimetre centimetre, kilo kilo, gram gram. ऐसा नहीं है कि किलोग्राम का मीटर के साथ आप कंपैरिजन कर रहे हो। एक वेट है और दूसरा जो है वो आपका है डिस्टेंस, तो वेट और डिस्टेंस का कंपैरिजन नहीं होता, दोनों यूनिट सेम होनी चाहिए। The two terms of a ratio can be in two different unit, false statement है, कभी नहीं। Ratio हमेशा तभी निकालेंगे जब यूनिट सेम होंगी, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे आपने क्वेश्चन नंबर 34 तक चीजों को सॉल्व कर लिया है, ट्रू एंड फॉल्स कर लिया है, ठीक है। बोर्ड हम कर देते हैं क्लियर और आपको ये बताते हैं कि Video को कैसे वॉच करना है। तो यहाँ पे पार्ट वन का हम करते हैं अंत। चलिए आगे समझिएगा, मैं समझाता हूँ कैसे करना है। यहाँ पे आप सिंपल गूगल राजा के पास जाके टाइप करेंगे magnetbrains.com, तो magnet brains सिंपल टाइप करते ही आपके सामने जो इंटरफेस आएगा वहां पे आपको दिखेगा एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज, और एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज के हेड के नीचे आपको यहाँ पे मिलेगा NCERT exemplar from six to twelfth, मतलब छठी क्लास से लेके बारहवीं क्लास तक NCERT Exemplar पढ़ाने वाले जितने फैकल्टीज हैं, क्लिक करते ही वो सारे टीचर्स अलग-अलग सब्जेक्ट के साथ, चाहे साइंस हो, मैथ्स हो, सोशल हो, सब कंप्लीट सब्जेक्ट्स आपके सामने आपको दिखने लगेंगे। अब आपको वॉच करना है सिक्स्थ क्लास का NCERT Exemplar, तो आप ऊपर स्क्रॉल करिए। जैसे ही ऊपर की तरफ स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे आपको मेरी फोटो मिलेगी एकदम लास्ट में। यहाँ पे आपको दिख रहा है class 6 maths NCERT Exemplar by Abhishek Chauhan sir, ठीक है। तो आपको बस वॉच नाउ पे क्लिक करना है। वॉच नाउ पे क्लिक करते ही मेरे द्वारा पढ़ाए हुए सारे टॉपिक्स प्रॉपर अरेंज्ड फॉर्मेट में, ठीक है, आपके सामने है। तो watch chapter wise videos by Abhishek sir, आप NCERT Exemplar कंप्लीट यहां से वॉच कर सकते हैं। जो सा टॉपिक वॉच करना है उस टॉपिक पे क्लिक करो, टॉपिक पे क्लिक करते ही वो वीडियो रन होना स्टार्ट। तो इतना आसान है घर बैठे बैठे तैयारी करना, ठीक है। और ये पूरा इंफॉर्मेशन आप अपने दोस्तों के साथ, अपने से बड़े जो, क्योंकि सिक्स क्लास से NCERT Exemplar है तो आप हैं अभी सिक्स में, seventh, eighth, nine, tenth, eleventh, twelfth, जिसमें भी आपके बड़े भाई बहन हैं उन तक ये इन्फॉर्मेशन पूरी पहुंचाइए। आपके टच में ऐसा कोई आपका रिलेटिव या कोई ऐसा नीडी इंसान है जिसको घर बैठे बैठे तैयारी करनी है, उन तक हमारी लिंक्स को जरूर शेयर करिए। वीडियो को जल्दी से दे दीजिए एक लाइक, क्योंकि लाइक he teacher के बढ़ाता है हौसला, मतलब मोटिवेशन, ठीक है। तो मोटिवेट करना भी जरूरी है। इसी के साथ में आप जल्दी से बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि आप जैसे ही बेल आइकन प्रेस करते हैं तो सिक्स क्लास की वीडियोस आप तक पहले पहुंचेंगी। तो सिक्स क्लास में जो भी अपडेट आ रहा है वो आपको पहले मिले, उसके लिए आपको सब्सक्राइब करना ज़रूरी है। तो किसी तरह का कोई चार्जेस नहीं, किसी तरह का कोई फीस नहीं, हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन, और वो भी फ्रॉम किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक। तो ये दे रहा है आपको अकेला Magnet Brains. मिलते हैं पार्ट टू में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye and take care.